है। कर्म सिद्धांत जो है, कर्म सिद्धांत में इस बात के विशेष ध्यान रख लीजिए, कर्म में तीन चीजें मेन होती है, बंध, उदय और सत्ता। अभी जो वर्तमान में हमारे परिणामों के कारण से जो बंद कर रहे हैं, कर्मों का आगमन कर रहे हैं, जो हम कर्मों की इनकम कर रहे हैं, ये कहलाता है बंद। जिन कर्मों का हमारे उदय चल रहा है अभी वर्तमान में, साता वेदनीय का, असाता वेदनीय का, मोहनीय की प्रकृतियों का, कर्म नाम कर्म की प्रकृतियों का, जिसको कि हम अनुभव कर रहे हैं, ये कहलाता है उदय। और जिसका वर्तमान में बंद भी नहीं है, उदय भी नहीं है, जो हमारे स्टॉक में पड़े हुए हैं, उनको कहते हैं सत्ता। जैसे एग्जाम्पल के रूप में समझ ले, मैं बाजार गया या फिर मैं ऑफिस गया, ऑफिस से मुझे तीस हजार चालीस हजार तनख्वाह मिली, वो तनख्वाह जो मिली है ये तो कहलाती है बंद, मेरा इनकम हो गई। लेकिन जो पुराना मेरा पैसा पड़ा था उस पैसा का यूज कर रहा हूं मैं, अभी उसका खर्च कर रहा हूं, ये जो है, ये जो खर्च कर रहा हूं ये कहलाता है उदय। और जो मैंने सेविंग कर रखी है वो सेविंग, अब शायद आवाज बराबर आ रही होगी, पहले आवाज थोड़ी कम थी, लेकिन ध्यान में ले लीजिए, जो मैंने सेविंग कर रखी है, जो मेरे स्टॉक में पड़ी हुई है, जो मेरी तिजोरी में पूंजी पड़ी हुई है, वो पूंजी कहलाती है सत्ता। वैसे ही जिन कर्मों का हम आगमन करते हैं, जिन कर्मों को बांधते हैं, वो बंद कहलाते हैं। जिन कर्मों का हम अनुभव कर रहे हैं, जो कर्म हमारे उदय में चल रहे हैं, वो उदय कहलाते हैं। और जिन कर्मों हमारे स्टॉक में हमारी आत्मा के साथ चिपके हुए पड़े हुए हैं, ये कर्म कहलाते हैं सत्ता में पड़े हुए कर्म। हमारी साधना क्या है? वैसे तो अलग अलग पॉइंट भले हम कितने ही बता दें कि हमको ये करना चाहिए, पुण्यवाणी बढ़ाना चाहिए, आत्मा को जागृत करना चाहिए, पाप भीरुता लानी चाहिए, बाहर में नहीं भटक करके भीतर में आना चाहिए, शुभ विचार रखने चाहिए, ये सारी अनेक चीजें हैं। लेकिन सामने कर्म सिद्धांत को जान करके सबसे पहले हम क्या करें, बंद में तो बने सावधान। बंद में क्या बने, सावधानी रखें कि हमारे कहीं अशुभ कर्मों का बंद तो नहीं हो रहा है। बंद में हम सावधान बने और जो उदय चल रहा है, जिन कर्मों का उदय चल रहा है, उस उदय में क्या रखें, संभाव रखें। जो भी कर्मों का उदय हमारे चल रहा है उस कर्मों के उदय में हम क्या रखें, संभाव रखें। और जो सत्ता में पड़े हुए पुद्गल हैं, उन सत्ता में पड़े हुए पुद्गलों के लिए हम क्या करें, सत्ता में पड़े हुए पुद्गलों को परिवर्तित करने का प्रयास करें। तो परिवर्तित कैसे होंगे, साधना से। तो जो सत्ता में कर्म पड़े हैं, जब तक कर्म सत्ता में पड़े हैं जब तक साधना करें। ध्यान रख लीजिए, बंद करते समय सावधान बने, कर्मों का उदय हमारे चल रहा है उस समय समता भाव रखें, संभाव रखें। और जो सत्ता में पड़े हुए अभी तक उदय में नहीं आए हैं, आगे जाकर के उदय में आकर के हमको परेशान करेंगे, ऐसे जो उदय में आएंगे उस समय पर अभी वर्तमान में सत्ता में पड़े हैं, जब तक कर्म सत्ता में पड़े हैं जब तक हमको क्या कर लेनी चाहिए, साधना करनी ले, कर लेनी चाहिए।
मतलब?
हम
कौन सा ऊपर?
हम ध्यान रख ले में, वापस जानकारी में ले ले में, जब कर्मों का, कर्मों के बंध में हम सावधान बने, कर्मों के उदय में हम संभाव रखें और कर्मों की सत्ता में जब तक रहे, जब तक हम
आज सुबह भी वही बोला था। कैसे मतलब बता मुझे। अच्छा। जब भी आज सुबह भी बार बार हो गई थी।
साधना रखें। कोई डिस्टर्बेंस आ रहा है, कोई किसी न किसी की जो है अनम्यूट है, कोई न कोई जो अपने आप को म्यूट कर ले ताकि किसी प्रकार की कोई डिस्टर्बेंस नहीं रहे। ध्यान ले लीजिए, बंद में सावधान, कर्म के उदय में संभव और कर्म जब तक सत्ता में, जब तक साधना कर ले इस प्रकार से इन तीनों चीजों को अपना लेंगे तो कर्मों का बंधन धनाधन धनाधन टूट जाएगा और हम आगे बढ़ने का प्रयास करेंगे, हमारे कर्म हल्के बनते जाएंगे। कर्मों को तोड़ने के लिए जो अनादिकाल से कर्म बंधे हुए हैं, अनादिकाल से हमारे ऊपर राज करे हुए हैं, ऐसे कर्मों के बंधन को तोड़ने के लिए आज हम हमारा विषय लेंगे कि किस प्रकार से हम सकारात्मक दृष्टिकोण रख करके, किस प्रकार से हम पॉजिटिव थिंकिंग रख करके और कर्मों को तोड़ने में, आत्मा का विकास करने में आगे बढ़ सकते हैं। आज हम किसके ऊपर विचार करेंगे, हमारी सोच कैसी रखें, हमारी सोच पॉजिटिव सोच रखें। आपके पास में पॉजिटिव सोच रखने के लिए, सकारात्मक चिंतन करने के लिए, या फिर ऐसा कह दें कि पॉजिटिव थिंकिंग रखने के लिए अनेक प्रकार की क्लासें भी चलती है और वो सीखते भी है। कर्म सिद्धांत भी यही कहता है हमारा कि पॉजिटिव सोच रखिए। अगर हम सकारात्मक सोच रखेंगे तो हम जाकर के कर्मों को तोड़ने वाले भी बन जाएंगे और साथ में ही कर्मों को तोड़ने के साथ अपना अस्तित्व का विकास तो करेंगे ही करेंगे, अपने व्यक्तित्व का विकास भी करेंगे। आप भी जानते हैं जिनकी सकारात्मक सोच होती है वो अध्यात्म में भी आगे बढ़ते हैं, तो वो अध्यात्म में आगे बढ़ने के साथ साथ अपने व्यक्तित्व का भी विकास करते हैं। इस प्रकार से जो व्यक्ति सकारात्मक सोच रखता है वो व्यक्ति आगे जरूर बढ़ता है, अस्तित्व का भी विकास करता है तो व्यक्तित्व का भी विकास करता है। ठीक है साहब, अब आगे चलिए। देखिए, सकारात्मक सोच रखने के लिए सकारात्मक नजरिया या जिसको, अ, अपना दृष्टिकोण जो है उसको उचित दृष्टिकोण जो होता है वो दृष्टिकोण हमारे को हंड्रेड परसेंट प्योर पर्सन बनाता है, हंड्रेड परसेंट व्यक्ति बनाता है। देखिए, नजरिया, दृष्टिकोण, इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? एटीट्यूड। क्या कहते हैं इसको इंग्लिश में? एटीट्यूड। जिसका नजरिया सकारात्मक होता है, जिसका दृष्टिकोण सकारात्मक होता है, जिसका दृष्टिकोण पवित्र और सम्यक होता है, वो जिसका पॉजिटिव सोच होता है, वो, वो क्या कहता है? हंड्रेड परसेंट व्यक्ति होता है। उसमें किसी प्रकार की कोई कमी नहीं मानी जाती। वो आगे बढ़ने का कार्य करता है, वो कर्मों को तोड़ने का कार्य करता है। इसको कैसे सिद्ध कर सकते हैं? देखिए, इंग्लिश की अल्फाबेट है, इंग्लिश की अल्फाबेट में छब्बीस, अ, अक्षर होते हैं, तो छब्बीस अक्षर जो होते हैं उन छब्बीस अक्षरों को एक एक को एक एक नंबर दे सकते हैं। जैसे ए को एक, बी को दो, सी को तीन, डी को चार, ई को पांच, एफ को छह, इस प्रकार से जोड़कर लास्ट में जेड को कितने आ जाएंगे? छब्बीस।
है ना। 26 अक्षर इंग्लिश में होते हैं, उन 26 अक्षरों को अपन 1 2 3 4 5 6 के हिसाब से अगर 26 तक का नंबर दे देवें तो हम देखते हैं एटीट्यूड का जो स्पेलिंग होता है उसका टोटल कितना होता है, 100 होता है। ए यानी एक, टी आता है 20 नंबर पे, फिर वापस टी से फिर 20 नंबर पे, फिर आई आता है 9 नंबर पे, टी आता है 20 नंबर पे, फिर यू आता है 21 नंबर पे, इसके बाद डी आता है 4 नंबर पे और ई आता है 5 नंबर पे। इन सब संख्याओं का टोटल करेंगे तो 100% आएगा। इससे क्या सिद्ध होता है, एटीट्यूड खुद कहता है जो सकारात्मक रहेगा वो 100% पर्सन बनेगा। वो सकारात्मक नजरिए रखने वाला प्रतिपूर्ण रूप से अपने गुणों को 100% प्रकट करने वाला बनेगा और जाकर के कर्मों को तोड़ने वाला बनेगा, आत्म विकास करने वाला बनेगा। तो हमारी सोच को कैसा रखना है, हमारा एटीट्यूड कैसा रखना है, सम्यक एटीट्यूड रखना है, यानी कि हमारा सोच, हमारा नजरिया एकदम पवित्र होगा, सम्यक होगा, सकारात्मक होगा, तो हम 100% पर्सन बनेंगे। क्योंकि एटीट्यूड खुद कहता है कि हाँ 100% बनने के लिए आपको मुझे सम्यक प्रकार से रहना पड़ेगा, मुझको रखना पड़ेगा। इस प्रकार से कर्मों को तोड़ने के लिए, आत्मा को आगे बढ़ाने के लिए, अस्तित्व का विकास करने के लिए और व्यक्तित्व का विकास करने के लिए हमको हमारा नजरिया बदलना पड़ेगा। देखिए, भीड़ चल रही है उधर ही हमको जाना है, ये कभी भी ए, मतलब सकारात्मक नजरिया नहीं होता है। सक-, सकारात्मक नजरिया तो वो होता है जो सही है, सही मार्ग है, उस मार्ग पे जाना है, चाहे मैं अकेला ही उस मार्ग पर चलने वाला हूं, लेकिन सकारात्मक नजरिया वाला जो वो है वो सही मार्ग पर जाता है, वो गलत मार्ग का चयन नहीं करता। वो तो केवल अपना जो सही मार्ग भगवान के द्वारा बताया मार्ग है उसी मार्ग पर पे आगे कदम बढ़ाता है। एक बार एक टीचर स्टूडेंट्स को पढ़ा रहा था, वो स्टूडेंट से टीचर ने पूछा कि स्वर्ग कौन-कौन जाना चाहता है, स्वर्ग कौन-कौन जाना चाहता है। अधिकांश विद्यार्थियों ने हाथ खड़े कर दिए, पर एक बालक ने हाथ खड़ा नहीं किया। टीचर ने पूछा कि बच्चा तू क्या स्वर्ग नहीं जाना चाहता? तो बच्चे ने कहा नहीं मास्टर जी, मैं स्वर्ग नहीं जाना चाहता, मैं तो स्वर्ग को ही यहाँ पर लाना चाहता हूँ। क्या दृष्टिकोण होगा उसका, क्या सम्यक दृष्टिकोण होगा। क्या कहा उसने, नहीं मास्टर जी मैं स्वर्ग नहीं जाना चाहता, मैं तो स्वर्ग को यहीं पर लाना चाहता हूँ, स्वर्ग को धरती पर लाना चाहता हूँ। वो बालक और कोई नहीं, युवाओं का प्रेरक और जो कि हमारे यहाँ पे भारतीय संस्कृति का एक युवा नेता जिसने विश्व विश्व हिंदू धर्म सम्मेलन में अपना यहाँ का भारत का प्रतिनिधित्व किया, स्वामी विवेकानंद था। स्वामी विवेकानंद जिसने कहा मैं स्वर्ग में नहीं जाना चाहता, मैं इस धरती को स्वर्ग बनाना चाहता हूँ, स्वर्ग को धरती पर लाना चाहता हूँ। ऐसा पॉजिटिव सोच वाला भले ही उनतालीस साल की उम्र में स्वर्ग सिधार गया। वो स्वामी विवेकानंद उनतालीस साल की उम्र में ही, छोटी उम्र में ही स्वर्ग सिधार गया, लेकिन आज भी अनेक युवा युवाओं का प्रेरणा स्रोत के रूप में स्वामी विवेकानंद का नाम आता है।
इसलिए जिसकी सोच सम्यक होती है, इसके अनेकों एग्जाम्पल स्वामी विवेकानंद के सकारात्मक सोच के मिल सकते हैं। तो जो स्वामी जो सकारात्मक सोच रखता है वो हर कदम पर सही मार्ग को चुनकर के आगे बढ़ने का प्रयास करता है। ध्यान रखिए, अनेक एग्जाम्पल है सकारात्मक सोच के। आपने थ्री इडियट पिक्चर देखी होगी, three idiot three idiot picture देखी होगी, आज से लगभग या 10-12 साल लगभग 10-12 साल पहले पहले आई होगी। सुपर डुपर हिट पिक्चर हुई थी थ्री इडियट। थ्री इडियट में केवल जो हीरो था वो हमेशा विपरीत परिस्थिति हो, चाहे किसी भी प्रकार की परिस्थिति हो, उस परिस्थिति में क्या कहता था, all is well, all is well, all is well. ये सकारात्मक सोच ही है। कभी भी परिस्थितियां विपरीत आवे, यही कहिए सब कुछ ठीक चल रहा है, सब कुछ ठीक चल रहा है। अपने इस दिल को समझाइए। वहां पे वो बोलता है ये दिल बहुत कमजोर है, जैसे ही कोई भी घटना दुर्घटना घटती है उसमें उसकी तरफ जुड़ जाता है और घबराने लग जाता है, धक धक करने लग जाता है। उस समय पर पॉजिटिव सोच रखें, सकारात्मक चिंतन करें, कोई बात नहीं, ये है ये भी चला जाएगा, ऑल is well, सब बढ़िया चल रहा है, सब बढ़िया चल रहा है, जो भी होता है अच्छे के लिए होता है। इस प्रकार से पॉजिटिव सोच रखेंगे तो देखिए जीवन कल्याण की ओर आगे बढ़ जाएगा। जो आज भी कई लोग जो दीक्षा लेते हैं, अनेक लोग जो दीक्षा लेते हैं वो पॉजिटिव सोच से ही लेते हैं। अगर वो सोचें कि ये दीक्षा लेने के बाद तो पैदल चलना पड़ेगा, स्नान भी नहीं करना पड़ेगा, चप्प-, चप्पल भी नहीं पहननी पड़ेगी, अगर वो नकारात्मक ही नकारात्मक विचारों को अपने, अपने मन में लेकर के आएंगे तो दीक्षा कैसे ले पाएंगे। वहां पॉजिटिव विचार आता है, मुझे मेरी आत्मा का कल्याण करना है, मुझे भी भगवान बनना है, मुझे भी निर्दोष जीवन पालना है, मुझे भी पांच महाव्रत जो कि निर्दोष जीवन की आधारशिला है उनको अपने जीवन में अवतरित करना है। ऐसे पॉजिटिव सोच रखते हैं जब जाकर संयम जीवन को अंगीकार रखते हैं, वरना तो संयम जीवन के कष्ट तो हर कोई बता देगा और संयम जीवन को कष्टों का अगर चिंतन करने लगेंगे तो नकारात्मक की नकारात्मक सोच आने लग जाएगी। गुरु भगवंतों के मुख से सुना है कि कभी भी अपने विचारों में, कभी भी अपने विचारों में अनर्थक विचार, निरर्थक विचार और नकारात्मक विचारों को स्थान नहीं दें। अपने विचारों में अपने जो स्वयं के विचार हैं उसमें तीन विका-, प्रकार के विचारों का स्थान नहीं रखें, अनर्थक, निरर्थक और नकारात्मक। ये तीन प्रकारों के, तीन प्रकार के विचार जो हैं हमारे जीवन में नहीं होने चाहिए, हमारे अंतर्मन में नहीं आने चाहिए। क्यों? अनर्थ करने वाले, किसी का अनर्थ करने विचार वाले विचार हमारे चिंतन में नहीं है। हमें फालतू की जो बातें आती है, निरर्थक, मेरा भविष्य कैसा होगा, या अगर ऐसा हो जाएगा तो ऐसा कैसे हो जाएगा, अगर ऐसा हो गया तो ऐसा कैसे हो जाएगा, अगर मेरा घर में चोरी हो गई तो कैसा हो जाएगा, ये सब निरर्थक के विचार भी हमारे मन में नहीं आने चाहिए। और नकारात्मक विचार, मुझसे तो ये हो ही नहीं सकता, मैं तो ये कर ही नहीं सकता, मेरे से तो ये कभी हो ही नहीं सकता, ये तो बहुत कठिन कार्य है, ये तो असंभव है। ये सब कार्य जो नकारात्मक विचार है, ये भी हमारे जीवन में नहीं आने चाहिए। अनर्थक, निरर्थक, नकारात्मक विचारों का हमारे जीवन में कोई स्थान नहीं होना चाहिए। अगर अनर्थक, निरर्थक, नकारात्मक विचारों का हमारे जीवन में स्थान होगा, हम कभी भी आगे नहीं बढ़ पाएंगे। हमारे व्यक्तित्व विकास की दूर की बात है, अस्तित्व विकास भी नहीं होगा, व्यक्तित्व विकास भी नहीं होगा, आत्मा का विकास की दूर की बात है। इस संसार में भी हमको कोई कोई ज्यादा प्रसिद्धि या कुछ भी प्राप्त होने वाली नहीं है, क्योंकि जो नकारात्मक विचार वाले होते हैं उनके पास में लोग बैठना भी पसंद नहीं करते हैं। देखिए, एक्चुअल में नकारात्मक कुछ होता ही नहीं है, ये हमारी मन की धारणा होती है। हम तो मन की धारणा से अपने आप को कमजोर मानने लग जाते हैं, अपने आप को नकारात्मक विचारों में लेकर जाने लग जाते हैं। ध्यान रखिए, असंभव नाम की कोई चीज होती नहीं है। इंग्लिश में असंभव किसको कहते हैं? इंग्लिश में असंभव कहते हैं इम्पॉसिबल को। किसको कहते हैं? इम्पॉसिबल। देखिए, इसका इम्पॉसिबल का मतलब होता है असंभव। ये इम्पॉसिबल वर्ड खुद कह रहा है I am possible. ये इम्पॉसिबल खुद कह रहा है कि मैं पॉसिबल हूं। असंभव नाम की कोई चीज है ही नहीं, असंभव कुछ होता ही नहीं है। इम्पॉसिबल खुद कहता है I am possible. तो इस प्रकार से असंभव मान करके कभी भी घबराए नहीं। और हमारे उपाध्याय अमर मुनि जी ने तो कविता में बहुत सुंदर कहा ही है, कुछ भी नहीं असंभव जग में, सब संभव हो सकता है, कार्य ये तू यदि कमर बांध लो तो सब कुछ हो सकता है। बस एक बार एक व्यक्ति कोई कार्य कर दे, फिर देखो रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड टूटते जाते हैं। आपने जानकारी होगी, जो खेलों के शौकीन है, क्रिकेट के शौकीन है, 50 साल के इतिहास में वनडे क्रिकेट में, एक दिवसीय क्रिकेट में दोहरा शतक नहीं लगा। 50 साल के क्रिकेट के इतिहास में 2963 वनडे खेले गए, 2963 वनडे खेले गए। 50 ओवर का मैच होता था, ज्यादा से ज्यादा 300 रन बनते थे, 250-300 रन टोटल ही बनते थे टीम के। बल्लेबाज 200 रन की कल्पना भी नहीं करता था। तो ऐसे असंभव कार्य को भी जब 50 साल के इतिहास में 2963 वनडे पूरे खेले जा चुके थे, लेकिन फिर भी दोहरा शतक नहीं लगा। लेकिन एक छोटा सा बालक जिसके अंदर में कुछ कर गुजरने का, एक अंदर में जो है कुछ कर गुजरने का जो अंदर में दृढ़ विश्वास था, वो एक दिन सोचता है कि नहीं, जो किसी ने नहीं किया, अब तक 50 सालों में नहीं हुआ, वो मैं करूंगा। और उसने 10 फरवरी 2011, 10 फरवरी 2010, 10 फरवरी 2010 को दो दोहरा शतक लगाया। उसका नाम आप जानते होंगे, भारत देश का, जिसको कि भारत रत्न से नवाजा गया, सचिन तेंदुलकर, जिसने कि वनडे क्रिकेट में 50 साल के इतिहास में जो नहीं हुआ कार्य किया, जो 2963 वनडे खेले गए, लेकिन फिर भी एक भी दोहरा शतक नहीं लगा सका। उस सचिन तेंदुलकर ने एक सपना सजोया कि जो कोई और नहीं कर सकता वो मैं कर सकता हूं। एक सकारात्मक सोच लेकर के खेला और सकारात्मक सोच लेकर के खेला तो दो वनडे के बाद में उसने दोहरा शतक बनाया। देखिए, एक बार जो असंभव कार्य को कर देता है ना, उसके पीछे फिर देखिए कितने पॉजिटिव सोच वाले लग जाते हैं। अगर हमारा सकारात्मक चिंतन रहेगा, हमारे पीछे अनेक लोग सकारात्मक चिंतन वाले बन जाएंगे। दो हजार नौ सौ तिरसठ वनडे के बाद में दोहरा शतक लगा और उसके बाद में दो सौ पचास वनडे के बाद ही लग गया। ओनली केवल कितने वनडे खेले इसके बाद में दो हजार नौ सौ तिरसठ के बाद में दो सौ पचास वनडे के बाद में ही रोहित शर्मा जो भारत का बल्लेबाज है, उसने मिच्छामी दुक्कड़म, रोहित शर्मा ने सहवाग, वीरेंद्र सहवाग ने केवल मात्र दो सौ पचास वनडे के बाद ही दोहरा शतक लगा दिया। क्यों लगा दिया? एक आत्मविश्वास जगा कि वो जो सचिन तेंदुलकर लगा सकता है तो मैं भी लगा सकता हूं। एक व्यक्ति ने असंभव कार्य करके दिखा दिया, उस असंभव कार्य को जब एक कर देता है तो फिर बाद में अनेक लोगों में विश्वास जगता है। उसके बाद रोहित शर्मा ने भी लगा दिया, उसके बाद मार्टिन गप्टिल ने भी लगा दिया, उसके बाद क्रिस गेल ने भी लगा दिया। ऐसे अनेक लोगों ने लगभग अब तो सात आठ दोहरे शतक लग चुके हैं। क्यों लग चुके हैं? क्योंकि पॉजिटिव थिंकिंग रखी। एक असंभव को एक सचिन तेंदुलकर ने किया, तो सचिन तेंदुलकर के करने के बाद में अनेक लोगों में आशा जगी कि अगर वो कर सकता है तो हम भी कर सकते हैं। जो पचास साल के इतिहास में काम नहीं हुआ वो दो हज़ार दस से लेकर के और दो हज़ार बीस में दस साल में ही लगभग आठ दोहरे शतक अभी वर्तमान में लग चुके हैं। ये होता है आत्मविश्वास, पॉजिटिव थिंकिंग रखने का। जब वो कर सकता है तो मैं भी कर सकता हूं, सब कुछ अच्छा चल रहेगा, लेकिन असंभव कुछ भी नहीं है। ध्यान रखना, ये जो भी नेगेटिव वर्ड होते हैं वो हमें एक न एक सीख दे करके जाते हैं। वो इम्पॉसिबल कहता है, I am possible, मैं संभव हूं, मैं हो सकता हूं। इम्पॉसिबल नाम की कोई चीज नहीं होती है। वो स्वयं जब कहता है कि मैं पॉसिबल हूं, वैसे ही हमको कई जगह नो मिल जाता है। भाई आपके कोई भी जॉब के लिए जाते जॉब के लिए जाते हैं तो वहां जाकर के बोलते हैं भाई नो आपके लिए कोई नहीं है। तो नो बेबी नो भी क्या कहता है? नो भी कहता है नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी, यानी कि आपको और अगली और ज्यादा अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलेगी। ये नो भी हमको प्रेरणा देता है। ये भी नकारात्मक नहीं है, ये भी सकारात्मक हमको शिक्षा देता है। ठीक है साहब। एक एक वर्ड और होता है नकारात्मक, एंड। एंड यानी खत्म होना, समाप्त होना। ये एंड भी क्या कहता है? एफर्ट नोट डाई, यानी कि प्रयास कभी खत्म नहीं होता। अगर मान लीजिए कभी भी प्रयास खत्म नहीं होता है, इस कारण से एंड कोई चीज होती नहीं है, कभी भी आदमी खत्म नहीं होता है। जिसने प्रयास किया है उस प्रयास का फल उसको जरूर मिलता है, देर मिलता है सवेर मिलता है, पर प्रयास का फल जरूर मिलता है। जब हमारे पॉजिटिव सोच आ जाएगी, हम जब है ना सकारात्मक चिंतन करने लग जाएंगे, तो हम क्या कहेंगे, जो हो रहा है वो अच्छा हो रहा है, जो हो रहा है वो अच्छा हो रहा है, इस प्रकार का रखे। उस मूवी में एक hero all is well all is well कर करके वो सारी समस्याओं का समाधान कर देता है। वैसे ही हम भी क्या कहें, एक राजा था, और एक राजा था और राजा की अंगुली कट गई एक बार। उसका जो राजा का मंत्री था, वो मंत्री हमेशा कहता जो भी होता है अच्छे के लिए होता है, जो भी होता है वो अच्छे के लिए होता है। राजा की अंगुली कट गई और मंत्री बोला, राजा जो भी होता है, राजा ने पूछा मंत्री जी मेरी अंगुली कट गई है, तो मंत्री ने कहा कि महाराज जो भी होता है अच्छे के लिए होता है। राजा को बहुत गुस्सा आ गया, मेरी तो अंगुली कट गई है और देखो ये लोग ये क्या कह रहा है कि जो भी होता है वो अच्छे के लिए होता है। उसने उस मंत्री को जेल में पटकवा दिया, जेल में पटकवा दिया। पांच सात दिनों के बाद में राजा जंगल में शिकार करने के लिए गया और शिकार करने के लिए गया, सारी सेना पीछे छूट गई। जो मंत्री हमेशा राजा के साथ रहता था वो तो जेल में पड़ा हुआ था, अकेला राजा जंगल में भटक गया और जो जंगली भील होते हैं उन्होंने उसको पकड़ लिया और राजा को पकड़ करके और बलि चढ़ाने के लिए, देवी को बलि चढ़ाने के लिए लेकर चले गए। लेकिन जैसे ही उनकी नजर गई कि इसकी तो अंगुली कटी हुई है और जो भी अंग भंग होता है उसको कभी भी बलि नहीं दी जाती है, और ये सोच करके वो राजा को उन्होंने छोड़ दिया। राजा को बड़ा विचार आया कि मंत्री ने वाकई बिल्कुल सही कहा था कि जो होता है अच्छे के लिए होता है, अगर ये मेरी उंगली नहीं कटी होती तो आज ये लोग मुझे मौत के घाट उतार देते, बलि पर चढ़ा देते। इसलिए मंत्री ने बिल्कुल सही कहा, जो भी होता है जो अच्छे के लिए होता है। उन्होंने मंत्री को राज दरबार में बुलाया कि मंत्री जी आपने बिल्कुल सही कहा और देखिए आपने कहा जो होता है अच्छे के लिए होता है, और ये देखो उंगली कटी थी, इस कारण से आज मैं वहां पर बलि चढ़ जाता, लेकिन मैं बच गया, अंग भंग होने के कारण से उन भीलों ने मुझे छोड़ दिया। लेकिन राजा के मन में एक प्रश्न आया, भाई ठीक है मेरे साथ तो उंगली कटी और उंगली कटने के बाद अच्छा हुआ, लेकिन तेने क्या किया, तेरे तूने तो खुद के लिए भी यही बोला, जो तेरे को जेल में डाल दिया गया वो तेरे साथ भी तूने यही बोला कि भाई जो भी होता है अच्छे के लिए होता है, कि महाराज मेरे को जेल में डाल दिया इसलिए मैं बच गया, वरना मैं आपके साथ होता तो आप तो अंग भंग से छूट जाते, पर मेरे तो सारे अंग सही हैं, सही सलामत है, और वो आपको छोड़ करके मुझे बलि चढ़ा देते, इसलिए अच्छा हुआ मेरे लिए भी, इसलिए मैं जेल में पड़ा था, इसलिए जो होता है वो अच्छे के लिए होता है। कोई भी परिस्थिति वर्तमान में नकारात्मक लग सकती है, लेकिन जीवन को मोड़ देने के लिए, जीवन को आगे बढ़ाने के लिए वो सकारात्मक अगर चिंतन लेकर के चलते हैं तो वो चिंतन, वो जो नकारात्मक परिस्थिति लग रही है वो भी हमारे जीवन को एक विशेष रूप से आगे बढ़ाने वाली बन सकती है। देखिए ये तो सामान्य बाहर के दृष्टांत हैं, आगमों में सकारात्मक सोच के दृष्टांत भरे पड़े हैं, आगमों में सकारात्मक सोच के दृष्टांत भरे पड़े हैं। अनाथी मुनि का एग्जाम्पल आपने सुना होगा। अनाथी मुनि जिसके की नेत्रों में बहुत भयंकर वेदना हो गई, नेत्रों में भयंकर वेदना हो गई, और पूरा का पूरा परिवार, जिसके कि पिता का भी नाम क्या था, प्रभूत धन संचय। पिता का नाम क्या था, प्रभूत धन संचय, यानी कि प्रभूत यानी बहुत महान, महा प्रभूत का मतलब होता है बहुत विराट, विराट राशि में धन का संचय जिसने किया हुआ है, ऐसा प्रभूत धन संचय नाम का सेठ
हाँ, और क्या है।
लेकिन जब नेत्रों में वेदना जग गई, जब आंखों में ऐसी दाह ज्वर जैसी वेदना हो गई, तो बिल्कुल कोई भी कुछ नहीं, सभी प्रकार के वैद्य बुला लिए गए, सभी प्रकार के डॉक्टर्स बुला लिए गए, सभी प्रकार के जो इलाज करने थे वो इलाज कर लिए, लेकिन वो नेत्रों की वेदना नहीं जा सकी, दूर नहीं हो सकी। लेकिन अनाथी मुनि जो कि पत्नी साथ नहीं है, कोई भी लोग साथ में नहीं है, साथ में तो सब हैं, लेकिन कोई भी उसके समस्या का समाधान नहीं कर पा रहा है, उसकी आंखों की जो वेदना है उसको कोई शांत नहीं कर पा रहा है, हमेशा नेगेटिव ही नेगेटिव सोच रहा था। लेकिन एक सकारात्मक चिंतन उसके मन में आया कि किसी प्रकार का कोई भी मेरी आंखों का इलाज नहीं कर पा रहा है, डॉक्टर ने जवाब दे दिया है, चिकित्सकों ने जवाब दे दिया है, ज्योतिषियों ने जवाब दे दिया है, और उसके अंदर में एक, एक सकारात्मक चिंतन ने विचार आया, सकारात्मक चिंतन आया, अगर मेरी वेदना समाप्त हो जावे तो मैं दीक्षा ग्रहण कर लूं। एक सकारात्मक चिंतन आया कि अगर मेरी वेदना समाप्त हो जावे तो मैं क्या करूं, इस संसार को छोड़ करके, जो वर्तमान में सारा संसार मेरे लिए नाकाबिल है, मेरी वेदना को दूर करने में सक्षम नहीं है, इस पूरे संसार को छोड़ करके और मैं क्या कर लूं, मैं दीक्षा ग्रहण कर लूंगा, अगर ये मैं सारी मेरी वेदना चली जाएगी तो। एक सकारात्मक चिंतन ने ऐसा प्रभाव किया कि रात्रि को तो सोया था और सुबह रात्रि को बहुत अच्छी नींद आई और सुबह सारी की सारी आंखों की वेदना चली गई। और वो जो मुनि था, वो जो व्यक्ति था, वो जाकर के दीक्षा ग्रहण कर ली और उस दीक्षा ग्रहण करके उसने दीक्षा ग्रहण करके संयम को पाला और जो सैनिक महाराजा हुए वो सैनिक महाराजा को प्रतिबोध देने वाले हुए। एक सकारात्मक चिंतन ने पूरे जीवन को बदल करके रख दिया, सारी वेदना को दूर कर दिया। ऐसा ही एग्जाम्पल मिलता है सैनिक महाराज के पुत्र नंदीसेन का। सैनिक महाराज का पुत्र नंदीसेन जो कि दीक्षा ग्रहण करता है, महाराज महाराज सैनिक का पुत्र नंदीसेन जो कि दीक्षा ग्रहण करता है भगवान महावीर के पास में, लेकिन दीक्षा ग्रहण करने के बाद जब गोचरी जाता है तो एक वेश्या, एक जो नाटक मंडली की जो महिला थी उस पर आसक्त हो जाता है। वो इतना आसक्त हो जाता है कि संयम को छोड़ने को तैयार हो जाता है। भगवान महावीर से आकर के कहता है, भगवान मेरा संयम में मन नहीं लग रहा है, मैं संयम को श्रेष्ठ मानता हूं लेकिन संयम में मन नहीं लग रहा है, मैं तो जाकर के उस महिला के पास जो नाच गाने करने वाली महिला है उसके पास जाऊंगा। महा भगवान ने महावीर तो जैसा कहते थे कि भाई जैसा आपको सुख हो वैसा कार्य करो, लेकिन नंदीसेन मुनि के मन में एक सकारात्मक चिंतन चला कि लेकिन मैं दीक्षा छोड़ करके जा रहा हूं, उस जो नाटक करने वाली जो महिला है उसके प्रति आसक्त बना हुआ हूं, लेकिन एक चिंतन ऐसा उनके मन में सकारात्मक था। उन्होंने कहा कि भगवान मैं दीक्षा छोड़कर तो जा रहा हूं, लेकिन दस लोगों को प्रतिदिन प्रतिबोधित करूंगा, उसके बाद ही मुंह में आहार का आहार का अन्न, अन्न पानी लेऊंगा।
कितना बढ़िया सकारात्मक चिंतन, एक चिंतन लेकर के गया, दीक्षा को छोड़ करके चला गया और वहां जाकर प्रतिदिन पहले दस जनों को प्रतिबोधित करता, उस, उसके बाद राग रंग में अनुरक्त रहता। एक दिन की बात है, नौ जने प्रतिबोधित हो गए, नौ जने प्रतिबोधित हो गए, एक जना कोई प्रतिबोधित हुआ ही नहीं, कोई भी संसार को असार मानने को तैयार नहीं हुआ। तो जो महिला थी उसने कहा क्या फालतू के नाटक लगा रखे, संसार में तो रचे पचे हो, दस लोगों को प्रतिबोधित कर रहे हो, नौ हो गए तो कोई बात नहीं, आप तो खाना खा लो, एक क्या फर्क पड़ता है एक में, और अगर मान लो कोई तैयार नहीं हो रहा तो खुद ही चले जाओ ना प्रतिबोधित होकर के वापस, क्यों आए थे यहाँ पर। ऐसी लताड़ पड़ी और उस लताड़ को जाग करके और वापस खुद संयम में जा करके भगवान महावीर के पास अपने पापों की आलोचना करके और वापस संयम में स्थिर हो गए। केवल एक सकारात्मक चिंतन लेकर चले थे कि संसार में जा रहा हूं पर दस लोगों को प्रतिदिन प्रतिबोधित करूंगा, वो सकारात्मक चिंतन ने उनको वापस संयम में ला करके छोड़ा। इस प्रकार से प्रतिदिन जो प्रतिक्षण जो सकारात्मक सोच रखने वाला होता है वो विकास करता है। वो जो है हमारे शास्त्रों में आती है कि सुई जो होती है अगर वो धागे से युक्त है, अगर सुई धागे से युक्त है तो वो सुई घूमती नहीं है, वो खोती नहीं है, भले वो इधर उधर पड़ जाए लेकिन धागे सहित वाली सुई जो है वो मिल जाती है। वैसे ही जो सकारात्मक चिंतन को अपने जीवन में स्थान रखते हैं वो थोड़ी देर के लिए भले इधर उधर हो जावे, भटक जावे, लेकिन वापस सही मार्ग पर आने में देर नहीं लगाते हैं। इसलिए आज के दिन कर्म सिद्धांत को समझ करके कर्मों को काटने के लिए, आत्मा का विकास करने के लिए, आत्मा के साथ साथ में व्यक्तित्व का विकास करने के लिए हमको सकारात्मक चिंतन को अपनाना पड़ेगा। अगर हम सकारात्मक चिंतन को अपनाएंगे तो अपने कर्मों को तोड़ने वाले बनेंगे। नंदीसेन मुनि ने सकारात्मक चिंतन का सहारा लिया तो कर्मों को काट करके और आगे बढ़ गए। जब अनाथी मुनि ने सकारात्मक चिंतन का सहारा लिया वो भी अपने कर्मों को काट करके आगे बढ़ गए। अनेक साधक आगम में बताए गए हैं जिन्होंने सकारात्मक चिंतन का सहारा लिया वो नकारात्मक नहीं थे। अगर नकारात्मक होते तो दीक्षा भी नहीं ले पाते, क्योंकि दीक्षा के कष्टों को आप भी जानते हो और मैं भी जानता हूं। लेकिन हम तो केवल उन कष्टों को सोच सोच कर, उनके नकारात्मक बातों को सोच सोच करके ही और दीक्षा लेने का कभी विचार भी मन में नहीं लाते हैं। इस प्रकार से ध्यान रखें, जो भी हम पॉजिटिव सोच रखेंगे तो सकारात्मक चिंतन रखेंगे तो कर्मों के द्वंद्व के द्वंद्व टूटने में देर नहीं लगेंगे और कर्म टूट करके हम भी शाश्वत सुखों को प्राप्त करने वाले बन जाएंगे। इस प्रकार से आज के दिन हमको यही शिक्षा प्राप्त करनी है। आज हमारे कर्म सिद्धांत का, कर्म प्रकृति का बारहवां दिन है और आज के दिन हमारी यही शिक्षा है कि सकारात्मक दृष्टिकोण रखें, सकारात्मक नजरिया रखें, पॉजिटिव थिंकिंग रखें, ताकि हम कभी भी ऐसी सोच हमें नहीं आए। देखिए आजकल के नकारात्मक विचारों की बात करें तो कई लोगों के मन में प्रश्न होता है, पांचवा आ रहा है, मोक्ष तो हो नहीं सकता, तो दीक्षा लेके क्या करें, है ना। ये नकारात्मक चिंतन अधिकांश लोगों के हैं। अभी पांचवा आ रहा है, अवसर्पणी काले मोक्ष के ताले बंदे, दीक्षा लेकर के क्या करें। अरे भाई, जो चिंतन ये, ये चिंतन जो लोग कर रहे हैं ना, उनके लिए मोक्ष खुला होता तब भी वो दीक्षा लेने वाले नहीं थे। जिनको दीक्षा लेनी है, ये मार्ग तो बहुत लंबा है, इस भव में पूरा का पूरा मोक्ष प्राप्त नहीं हो सकता, लेकिन मोक्ष के बिल्कुल नजदीक तो पहुंचा जा सकता है। इस कारण से नेगेटिव सोच जो होते हैं, अगर मैं अभवी हुआ तो, ऐसे नकारात्मक विचार आते हैं, अगर मैं अभवी हुआ तो मेरा तो मोक्ष होगा ही नहीं, और अगर मान लीजिए अभी तो वर्तमान में तो मोक्ष है ही नहीं, तो अभी साधना करने से क्या फायदा। इस प्रकार के नकारात्मक विचारों का जीवन में कभी नहीं आने देवें। जिनके जीवन में नकारात्मक विचार आते हैं, वो अगर उनके सकारात्मक क्षेत्र होता, सकारात्मक काल होता, तब भी वो कोई कल्याण करने वाले नहीं थे। उनका काम केवल नेगेटिव बातों से ही अपने आप को, अपने आप को कमजोर बता करके और ऐसी चीजों जो है, जो साधना है, उससे दूर हटने का प्रयास रहता है। इसलिए नकारात्मक विचार कभी भी नहीं करें, सकारात्मक विचार करने का प्रयास करें। मोहनीय कर्म, ये मोहनीय कर्म ही है, ये मोहनीय कर्म जो है वो हमारे दर्शन मोहनीय कर्म क्या करता है, ये दर्शन मोहनीय कर्म हमारे सकारात्मक विचारों को नहीं आने देता है, हमारे जो बुद्धि है उस बुद्धि को विकृत करके रहता है, उसको भोगवती बना करके रहता है। इस कारण से आप हम मोहनीय कर्म को समझने का प्रयास करेंगे। जो मोहनीय कर्म हमारी बुद्धि को विपरीत करके रखता है, हमारे जो है नेगेटिव सोच बना करके रखता है, ऐसी नेगेटिव सोच बना करके रखने के कारण से हम हमारे जीवन में आगे नहीं बढ़ पाते हैं और मैं, मेरा, आई और माई इनके चक्कर में रह करके और संसार में भटकते रहते हैं। हमने कल दर्शन मोहनीय की तीन प्रकृतियों को समझने का प्रयास किया था, आज हम चारित्र मोहनीय की प्रकृतियों को समझने का प्रयास करेंगे। चारित्र मोहनीय के दो भेद हमने किए थे, चारित्र मोहनीय के हमने दो भेद किए थे, दर्शन मोहनीय की तीन प्रकृतियां तो करी दी थी, और चारित्र मोहनीय जो हमारे आचरण को मोहित करता है, आचरण को भ्रष्ट करता है, जो हमारी चर्या को भ्रष्ट करता है, जो हमारी क्रिया को भ्रष्ट करता है, ऐसा चारित्र मोहनीय के दो भेद किए थे, कषाय मोहनीय और नो कषाय मोहनीय। ठीक है सर, कषाय मोहनीय और नो कषाय मोहनीय। तो जो कषाय मोहनीय इसके सोलह भेद हैं, इन सोलह भेदों को हम समझने का प्रयास करेंगे। देखिए, अनंतानुबंधी, अप्रत्याख्यानी, प्रत्याख्यानावरण और संज्वलन।
ये चारों के चारों ही क्रोध, इसको इंग्लिश में लिख देता हूं शॉर्ट में, क्रोध मान माया लोभ, क्रोध मान माया लोभ, क्रोध मान माया लोभ और क्रोध मान माया लोभ, ये चारों के चारों अनंतानुबंधी चार, अप्रत्याख्यानी क्रोध मान माया लोभ, प्रत्याख्यानवन क्रोध मान माया लोभ और संज्वलन क्रोध मान माया लोभ, ऐसे करके सोलह प्रकृतियां क्या होती है, कषाय मोहनीय की होती है। सबसे पहले तो प्रश्न खड़ा होता है कषाय होता क्या है। देखिए कषाय जो है संसार में अटकाने भटकाने वाला मूल तत्व है। इस कषाय के कारण ही हम संसार में चार गति चौबीस दंडक में भटक गए हैं। तो ये कषाय होता क्या है, तो कषाय के लिए कहा जाता है कश प्लस आय। कश प्लस आय का मतलब होता है, कश यानी होता है संसार की जो इनकम करावे, संसार को जो बढ़ावे, वो होता है कषाय। जो कषाय संसार को बढ़ाने वाला कहलाता है कषाय, वो कषाय क्या कहलाता है, जो संसार को बढ़ाता है वो कषाय कहलाता है। कश प्लस आय, कश का मतलब होता है संसार और आय का मतलब होता है इनकम। जो संसार की इनकम करे, जो मोक्ष को नहीं प्राप्त होने दे, वो कहलाता है कषाय। तो ऐसे कषाय मोहनीय जो है उसके चार भेद अपन ने किए हैं कषाय मोहनीय के, अनंतानुबंधी, अप्रत्याख्यानिक, प्रत्याख्यानवन, संज्वलन। ये तो क्या है, इनके दर्जे हैं। कषाय के तो चार भेद होते हैं, क्रोध, मान, माया और लोभ। कषाय कितने प्रकार का होता है, चार प्रकार का। लेकिन इसका जो जो पावर होता है ना, उस पावर के अनुसार इसके चार डिवाइडेशन और हो जाते हैं, अनंतानुबंधी, अप्रत्याख्यानी, प्रत्याख्यानवन और संज्वलन। पहले हम समझे, पहले हम क्या समझेंगे, पहले हम समझें कि देखिए एक प्रश्न आ रहा है, साथ के साथ समाधान कर दूं, नहीं तो फिर बाद में रह जाएगा। देखिए नेगेटिव सोच को कैसे दूर करें, उसके लिए सबसे पहले आशा की किरण है। हमारे यहाँ पे नंदी सूत्र में बताया निच्चु घाड़ियो, अक्षरस्य अनंत भागो निच्चु घाड़ियो। हमारा जीव जो है उसमें ज्ञान का प्रकाश हर समय रहता है, उस ज्ञान के प्रकाश को पल्लवित करने का प्रयास करें। जो हमारे अंदर आशा अमर फलदायिनी, उम्मीद पर दुनिया कायम है, ऐसे शब्द आपने सुने होंगे। ऐसे शब्दों को सुनकर के अपने सोच पॉजिटिव रखे, नेगेटिव सोच नहीं आने दे। और देखिए इस कोरोना काल में फिफ्टी परसेंट लोग तो नेगेटिव सोच के कारण ही संसार को छोड़कर चले गए। अगर वो मजबूत रहते, डॉक्टर्स खुद कहते हैं कि दवाइयां कम काम करेगी और आपका जो मनोबल है, आपका जो पॉजिटिव सोच है, आपका जो दृढ़ विश्वास है, ये ज्यादा काम करेगा, ऐसा डॉक्टर्स कहते हैं। तो वैसे ही ये आत्मविश्वास को बढ़ाने के लिए धर्म का सहारा लेना पड़ता है, हमको ज्ञान का प्राप्त करना पड़ता है और आशा को, आशा जो है उसको जीवन में जागृत रखना पड़ता है। नेगेटिव सोचों से, नेगेटिव सोच रखने वालों से दूर रहना पड़ता है। देखिए कषाय चार प्रकार के होते हैं, क्रोध, मान, माया, लोभ। क्रोध किसको कहते हैं?
आवेश आ जाता है, गुस्सा आ जाता है, जब अपेक्षा की उपेक्षा हो जाती है, जब वो गुस्सा आ जाता है, वो कहलाता है क्रोध। इससे सब परिचित हैं कि क्रोध कैसा होता है। ये क्रोध जब आता है तो हमको हमारा विवेक चला जाता है। जब क्रोध आता है तो हमारा विवेक चला जाता है, यहाँ तक कि सामने वाले को हम क्या-क्या बोल देते हैं, और यहाँ तक कि हम तुझे नामो निशान मिटा दूंगा, तेरे को वो कर दूंगा, उल्लू के पट्टे, ऐसे कई प्रकार की गालियां मुंह से निकलती रहती है। ये कब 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 निकलती है? जब हम जब हम क्रोध के वशीभूत हो जाते हैं। तो क्रोध क्या करता है? जब हमारी अपेक्षा की उपेक्षा होती है तो फिर हमारे जो परिणाम बिगड़ते हैं वो क्रोध के परिणाम होते हैं। और क्रोध जो होता है ये कषाय भटकाने वाला होता है। इस क्रोध के भी अलग अलग दर्जे होते हैं, अनंतानुबंधी, अप्रत्याख्यानी और प्रत्याख्यानी और संज्वलन, चारों में क्रोध है। इसको समझने का प्रयास बाद में करेंगे। पहले क्रोध क्या होता है, मान क्या होता है, माया क्या होती है, लोभ क्या होता है, इसको समझ लेते हैं। क्रोध किसको कहते हैं? जब अपेक्षा की उपेक्षा होती है तो हमारे आत्म परिणाम यानी हमारी आत्मा जब विभाव में चली जाती है और रोष का, आवेश का जो परिणाम आ जाते हैं, जो दूसरे को कुछ भी नहीं समझने के परिणाम आ जाते हैं, दूसरे को तुच्छ समझने के परिणाम आ जाते हैं, तो वो परिणाम कहलाते हैं क्रोध के परिणाम, वो वो कहलाते हैं क्रोध कषाय। मान कषाय से आप सब परिचित हैं। मान कषाय कहलाता है जब अंदर में अंदर में कुछ ना कुछ ऐसे परिणाम आ जाते हैं कि नहीं देखिए, अपने आप को ऊंचा मानने के परिणाम आ जाते हैं, जब जाकर के सामने वाले छोटे नजर आते हैं और हम बहुत ज्यादा बड़े नजर आते हैं। ऐसा जो होता है वो मान कषाय के आने के कारण से, घमंड के कारण से वो अपने आप को अकड़ जाता है और अपने अहंकार के कारण से अनेक कर्मों का बंद कराने वाला बन जाता है। पहाड़ पर आदमी चढ़ जाता है ना, तो उसको पूरे नीचे पहाड़ के नीचे वाले लोग कैसे दिखाई देते हैं? बिल्कुल छोटे छोटे दिखाई देते हैं। पहाड़ पे चढ़े हुए व्यक्ति को नीचे खड़े हुए व्यक्ति छोटे छोटे दिखाई देते हैं। वैसे ही अहंकार रूपी मान रूपी पहाड़ पे जो व्यक्ति खड़ा रहता है उसको सारे प्राणी बाकी सब छोटे दिखाई देते हैं। वो अहंकार के वशीभूत होकर के दूसरे लोगों को छोटा मानने वाला होता है। ऐसा मान कषाय होता है। माया कषाय क्या होती है? तो देखिए, माया कषाय कहते हैं कपट को, छल कपट जो आदि किया जाता है वो माया कषाय के अंतर्गत आता है। माया कषाय जो है वो दूसरे को छलने का काम करती है और जो है दूसरे को छलने के कारण से वो जो दूसरे के साथ में धोखाबाजी करता है या धोखेबाजी या किसको कहते हैं, चीटिंग बोल दो, ये सब चीटिंग के कार्य जो होते हैं वो माया कषाय के कारण से होते हैं। तो वैसे ही आज वर्तमान में माया कषाय के कारण से एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से कई बातें छुपाता रहता है, एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को सारी बातें नहीं बताता है, उसके अंदर माया कपट कपट रहता है। इस कारण से साथ में रहने वाला भी व्यक्ति जो है वो अनेक प्रकार की माया करने वाला बन जाता है। शास्त्रों में तो बताया है साधु अगर एक बार माया करे तो चलो ठीक है, प्रायश्चित दिया जा सकता है। दूसरी बार माया करे तो प्रायश्चित दिया जा सकता है, लेकिन अगर तीसरी बार माया करे तो उसको दंड दिया जाता है, विशेष प्रायश्चित दिया जाता है। तीसरी बार माया करने की छूट साधु को भी नहीं बताई गई है। तो हम तो संसार में है, संसार में रहते हुए हमको माया बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। छल कपट चीटिंग किसी के साथ नहीं करें, ऐसा लक्ष्य रखें। जो ऐसा किया जाता है वो माया कषाय के अंतर्गत आती है। लोभ कषाय जो होता है, जिसको अप्राप्त को प्राप्त करने की इच्छाएं होती है, अपने आप के स्वार्थ के स्वार्थ जो होता है उसके वशीभूत होकर के जो भी कार्य किए जाते हैं वो लोभ कषाय के अंतर्गत किए जाते हैं। इसको लालच बोल सकते हैं, इसको तृष्णा बोल सकते हैं, इसको आसक्ति बोल सकते हैं, इसको ममता बोल सकते हैं। ये सबके सबके बीच में ये लोभ कषाय घटित हो जाता है। ऐसे क्रोध, मान, माया और लोभ, ये चारों कषाय संसार में भटकाने वाले हैं। इस संसार के चार गति चौबीस दंडक में हमको भटकाने वाले हैं। ऐसे चारों जो कषाय हैं वो चारों कषाय को भी उनकी पावर के हिसाब से चार भागों में विभक्त कर दिया। अनंतानुबंधी, अप्रत्याख्यानी, प्रत्याख्यानावरण और संज्वलन। इस प्रकार से सोलह प्रकृति हो जाती है। अनंतानुबंधी क्रोध मान माया लोभ, अप्रत्याख्यानी क्रोध मान माया लोभ, प्रत्याख्यानावरण क्रोध मान माया लोभ, संज्वलन क्रोध मान माया लोभ। इस प्रकार से कषाय मोहनीय की सोलह प्रकृतियां हो जाती है। हम एक एक को समझने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले हम समझेंगे अनंतानुबंधी क्रोध को। कर्म प्रकृति में इनके बहुत अच्छे दृष्टांत दे रखे हैं, उन दृष्टांतों को भी समझने का प्रयास करें। सबसे पहले किसको समझेंगे हम? देखिए अनंतानुबंधी क्रोध को। अनंतानुबंधी, पहले तो अनंतानुबंधी किसको कहते हैं? अनंतानुबंधी की उत्पत्ति होती है अनंत बदनाती इति अनंतानुबंधी। क्या उत्पत्ति होती है अनंतानुबंधी की? अनंत अनुबदनाती, अनंत अनुबदनाती इति अनंतानुबंधी। अनंतानुबंधी किसको कहते हैं? अनंतानुबंधी, अनंतानुबंधी कहते हैं अनंत अनुबदनाती इति अनंतानुबंधी। इसकी परिभाषा इस प्रकार से उत्पत्ति होती है, जो अनंत का अनुबंध कराती है, जो अनंत का बंध कराती है, उसको अनंतानुबंधी कषाय कहते हैं। यह अनंतानुबंधी के अनंत यानी अनंत का मतलब होता है संसार, जो संसार का बंध कराती है उसको कहते हैं अनंतानुबंधी। संसार का अनंत की दूसरी परिभाषा ऐसे भी होती है जो संसार को अंत ही नहीं होने दे, हमारे संसार में ही भटका करके रखे, वो भी अनंतानुबंधी कहलाती है। ये अनंतानुबंधी का जो रस है वो बहुत खतरनाक होता है और ये जीवन पर्यंत हमको परेशान करती है, ऐसे अनंतानुबंधी होती है। ऐसे अनंतानुबंधी क्रोध की हम परिभाषा करते हैं। अब ऐसा अनंतानुबंधी जो कि जीवन पर्यंत हमारे साथ में लगी रहती है, हमको जीवन पर्यंत छोड़ने नहीं पाते हैं। जब तक हम पुरुषार्थ नहीं करेंगे हम अनंतानुबंधी को तोड़ नहीं पाएंगे। इसलिए इस बात को भी ध्यान रख लेवे, अनंतानुबंधी यानी जो संसार का अनुबंध प्रतिपल कराती रहती है वो अनंतानुबंधी होती है। सबसे पहले अनंतानुबंधी क्रोध को समझने का प्रयास करें। अनंतानुबंधी क्रोध क्या होता है?
अनंतानुबंधी क्रोध होता है। देखिए अनंतानुबंधी क्रोध का मतलब जो क्रोध जीवन पर्यंत रहता है। देखिए जो क्रोध जीवन पर्यंत रहता है उसके लिए कहते हैं अनंतानुबंधी क्रोध। अनंतानुबंधी क्रोध किसको कहते हैं? जो जीवन पर्यंत रहता है उसको अनंतानुबंधी क्रोध कहते हैं। इसके लिए किसकी उपमा दी जाती है? देखिए दरार की उपमा अनंतानुबंधी में लिए, पर्वत में जो दरार पड़ जाती है, पर्वत में दरार पड़ जाती है, पर्वत में अगर दरवार दरार पड़ जावे तो अनंतानुबंधी के अंदर भी यही बताया गया है कि अनंतानुबंधी में अनंतानुबंधी क्रोध का अगर उदय आ जावे तो अनंतानुबंधी क्रोध का मतलब होता है कि पर्वत में दरार आ गई है। और पर्वत की दरार जो कभी पाटने में बहुत मुश्किल होती है, उसी प्रकार से संसार में रहते हुए अगर किसी के साथ में वेर बंध गया है और अगर हमारे पर, अनंतानुबंधी की जो है क्रोध का उदय आ गया है, अनंतानुबंधी के कारण से हमारे जो है वो क्रोध के कारण से वेर बंध गया है, तो वो जन्म जन्म तक, जन्म जन्म तक हमको भटकाने वाला हो, हो जाएगा। आपने पार्श्वनाथ भगवान का और कमठ तापस का, पार्श्वनाथ भगवान और कमठ तापस का एग्जाम्पल सुना होगा। वो अनेक भवों तक एक दूसरे के वेरी रहे, लेकिन जब भगवान पार्श्वनाथ ने बिल्कुल सारे तरीके से समता पूर्वक सहन करके और कमठ तापस से बिल्कुल वेर का संबंध तोड़ दिया, जब जाकर के उनका संबंध खत्म हुआ। ये अनंत अनुबंधी क्रोध क्या करता है? अनंत अनंत वेर की परंपरा को आगे बढ़ाता रहता है, एक दूसरे में वेर चलता रहता है। इस भव में इसने इसको मारा, इस भव में इसने उसको मारा, इस प्रकार से अनंतानुबंधी जो क्रोध होता है वो अनंतानुबंधी क्रोध हमको अनेक भवों तक भटकाने वाला होता है। जैसे पार्श्वनाथ और कमठ तापस में आपस में लगभग दस भवों तक उसका वेर चलता रहा, वैसे ही जब तक अनंतानुबंधी क्रोध का उदय रहता है ये वेर की परंपरा आगे चलती रहती है। अब चलते हैं अनंतानुबंधी मान। किसकी उपमा दी गई है? पर्वत की दरार की उपमा दी है। वैसे ही पर्वत की दरार जो होती है वो कभी भी मिलती नहीं है। या तो ऐसा करते हैं एक साथ चारों अपन क्रोध समझ लेते हैं, फिर मान समझ लेते हैं, समझने में सरलता रहेगी आपको। तो अनंतानुबंधी क्रोध आपने समझ लिया। अनंतानुबंधी क्रोध, क्रोध जो है वो क्या करता है? संसार में वेर की परंपरा को बढ़ाता है और अनंत संसार तक उसकी वेर की परंपरा चलती रहती है। इसलिए कभी भी अगर गुस्सा आ जावे साथ के साथ प्रायश्चित कर लेवे, ये वेर की परंपरा को आगे बढ़ाने वाले नहीं बने, इस प्रकार का विशेष ध्यान रखें। इसलिए अनंतानुबंधी क्रोध जो है वो पर्वत की दरार के समान होता है, पर्वत की दरार के समान होता है। फिर बाद में चलते हैं अनंत अनुबंधी क्रोध के बाद अप्रत्याख्यानी क्रोध। अप्रत्याख्यानी किसको कहते हैं? अप्रत्याख्यानी की परिभाषा कहते हैं जो अल्प प्रत्याख्यान, जो अल्प प्रत्याख्यान नहीं होने दे। जो अल्प प्रत्याख्यान नहीं होने देता है वो अप्रत्याख्यानी कषाय होता है। अल्प प्रत्याख्यान यानी हम श्रावक लोग अल्प प्रत्याख्यान करते हैं, छोटे छोटे प्रत्याख्यान करते हैं, लेकिन जब तक ये अप्रत्याख्यानी कषाय का उदय रहता है तब तक हम प्रत्याख्यान नहीं कर सकते, हम श्रावक नहीं बन सकते हैं। इस कषाय के उदय को हमको कम करना पड़ता है, घटाना पड़ता है, तोड़ना पड़ता है, जब जाकर के हम क्या बनते हैं, श्रावक बनते हैं। तो आप अप्रत्याख्यानी की परिभाषा क्या की जाती है, अल्प प्रत्याख्यान नहीं होने देता। जो अल्प प्रत्याख्यान नहीं होने देता वो कषाय कहलाता है अल, अल अप्रत्याख्यानी कषाय। अब अप्रत्याख्यानी कषाय में सबसे पहले क्रोध को समझ लेते हैं। हमने अनंतानुबंधी क्रोध को तो समझा, अनंतानुबंधी क्रोध तो जीवन पर्यंत के लिए रहता है, लेकिन जो अप्रत्यानिक अप्रत्याख्यानी क्रोध है वो एक वर्ष के लिए रहता है। अप्रत्याख्यानी क्रोध है उसकी स्थिति बताइए एक वर्ष के लिए। जैसे अप्रत्याख्यानी क्रोध जो है वो जो अनंत अनुबंधी क्रोध है वो तो पर्वत में आई दरार के समान है, लेकिन जो अप्रत्याख्यानी क्रोध है वो तालाब में आई दरार के समान है। तालाब में आई दरार के समान। देखिए जब जो चातुर्मास में बरसात होती है उस टाइम पे तालाब जो है वो पूरा का पूरा भर जाता है, और जब सूख जाता है, अब जब सूख जाता है तो उसके बाद जब पानी सूख जाता है तो तालाब में नीचे मिट्टी में अनेक प्रकार की दरारें पड़ जाती है। बस वैसे ही अप्रत्याख्यानी क्रोध बताया गया है, ये भी एक साल तक प्रभावित करता है जीव को, और एक साल के बाद वापस पानी आती है तो पानी बरसात आती है तो वो दरारें अपने आप में खत्म हो जाती है पानी के कारण से। तो वैसे ही अप्रत्याख्यानिक जो क्रोध है वो अप्रत्याख्यानी क्रोध एक साल तक तालाब में आई दरार के समान एक दूसरे से मिलने नहीं देता है, एक दूसरे के अंदर अच्छा संबंध नहीं होने देता है, ऐसा अप्रत्याख्यानी क्रोध बताया गया है। इसके लिए उपमा किसकी दी गई? तालाब में आई दरार के समान। ठीक है साहब, अब प्रत्याख्यानी क्रोध की बात करते हैं। प्रत्याख्यानी, प्रत्याख्यानावरण। प्रत्याख्यानावरण क्या होता है? जो पूर्ण प्रत्याख्यान को आवृत करे, पूर्ण प्रत्याख्यान नहीं आने देवे, यानी कि दीक्षा नहीं आने देवे, नहीं आने देवे, जिसके कारण से दीक्षा प्राप्त नहीं होती है, संयम प्राप्त नहीं होती है। अभी वर्तमान में हम सबको प्रत्याख्यानावरण कषाय का उदय है, इस कारण से पूर्ण प्रत्याख्यान हमको नहीं आ रहा है। अल्प प्रत्याख्यान तो हम कर ही लेते हैं, लेकिन पूर्ण प्रत्याख्यान हमारे पास में नहीं आया गया है, इस कारण से इसको कहते हैं ये प्रत्याख्यानावरण जो है ये पूर्ण प्रत्याख्यान पर आवरण करके रखता है। आज वर्तमान में दीक्षा की भावना होते हुए भी अनेक श्रावक श्राविका दीक्षा नहीं ले पाते हैं, तो उसका मेन कारण क्या होता है, उसके प्रत्याख्यानावरण कषाय का उदय होता है। ये प्रत्याख्यानावरण कषाय क्या करता है, पूर्ण प्रत्याख्यान नहीं आने देता है, यानी कि सर्ववीरति नहीं आने देता है, दीक्षा नहीं आने देता है, तीन करण तीन योग से त्याग नहीं करने देता है। ये कौन सा कषाय करता है, प्रत्याख्यानावरण कषाय। तो प्रत्याख्यानावरण कषाय के लिए कहा गया है, कोई बीच में आवाज आ रही है क्या? प्रत्याख्यानावरण क्रोध के लिए कहा गया है कि बालू रेत में, प्रत्याख्यानावरण क्रोध क्या है, बालू रेत में आई दरार के समान है। बालू रेत आपने देखी होगी या मिट्टी जो देखी होगी, सूखी मिट्टी, उसमें दरार अगर मान लीजिए ये मिट्टी पड़ी हुई है, उसमें अपन ने लाइन खींच दी है तो उसमें दरार आ गई, लेकिन ये दरार कब है, थोड़ी सी हवा आई और वापस ये दरार मिट जाती है, मिट्टी उड़ करके इधर आ जाती है। तो बालू रेत में जिस प्रकार अगर अपन बीच में दो पार्ट कर देते हैं, दरार आ जाती है, और लेकिन थोड़ी देर में हवा आ जाती है, हवा आने के कारण से जल्दी जल्दी से ही हवा के पवन के झोंकों से वो क्या है, दरार मिट जाती है। इस कारण से इसको कहते हैं प्रत्याख्यानावरण क्रोध। ये बालू में, बालू रेत के बीच में आई हुई दरार के समान है, ये बहुत जल्दी चली जाती है। लेकिन चौथा जो संज्वलन कषाय होता है उसको भी अपन समझने का प्रयास कर लीजिए। संज्वलन कषाय का मतलब होता है सम्यक ज्वलन। संज्वलन, संज्वलन का मतलब बिल्कुल किंचित रह गया है, थोड़ा सा रह गया है, ऐसा जो कषाय होता है वो संज्वलन कषाय होता है। ये जो होता है बहुत पावरफुल होता है और इससे कम पावरफुल जो अप्रत्याख्यानी होता है, इससे कम और इससे कम पावरफुल प्रत्याख्यानावरण होता है, और सबसे कम पावर किसका रहता है, संज्वलन कषाय का रहता है। तो संज्वलन कषाय तो बिल्कुल थोड़ा सा रहता है, जैसे पानी में अगर अपन दरार खींचते हैं, पानी का आपके पास में भगोना है, उसमें आप लाइन से अगर दो टुकड़े करोगे तो उसमें नहीं हो पाते हैं, वो तो वापस एक का एक हो जाते हैं। इस कारण से पानी में आई दरार के समान, पानी में आई दरार के समान बिल्कुल क्षण के लिए होता है, वो कहलाता है संजुलन क्रोध। ऐसा गुस्सा जो थोड़ा सा कभी कभी आ जाता है, लेकिन आते ही साथ के साथ ही उसका हम प्रायश्चित कर लेते हैं, साथ के साथ ही वो चला जाता है। जैसे गुरु भगवंतों को कई बार आ जाता है, कई बार कोई ज्यादा ही अगर ऐसी बात आ जाती है अपने शिष्यों के प्रति या फिर अन्य श्रावक श्राविकाओं के प्रति, ऐसे संजुलन कषाय का उदय आ सकता है। ऐसे संजुलन कषाय का जो उदय आता है क्रोध का, वो पानी में आई दरार के समान है, जो साथ के साथ ही वो दरार खत्म हो जाती है। ऐसे पानी में आई दरार के समान संज्वलन क्रोध है। प्रत्याख्यानावरण जो क्रोध है वो बालू रेत में आई हुई दरार के समान है। अप्रत्याख्यानी जो क्रोध है वो गीली मिट्टी जो तालाब की मिट्टी होती है उसमें आई दरार के समान है, और जो क्रोध की जो है वो अनंत अनुबंधी क्रोध है पर्वत में आई दरार के समान है। हमको ध्यान रखना है अभी वर्तमान में हमारे अनंत, अगर हम श्रावक हैं, अगर हम श्रावक हैं तो हमारे पास अनंत अनुबंधी का उदय तो है ही नहीं, इस कारण से अनंत अनुबंधी कषाय का तो उदय हमको है ही नहीं, लेकिन अप्रत्याख्यानी कषाय का, प्रत्याख्यानी कषाय का और संज्वलन क्रोध का हमको उदय, तो हम प्रयास करें जो अप्रत्याख्यानी क्रोध जो साल भर तक रह जाता है, तो साल भर तक रहने के कारण से हमारे संवत्सरी के प्रतिक्रमण में वो सारा का सारा हमको उसका मिच्छामि दुक्कड़म दे देना चाहिए। देखिए हम सोलह ही प्रकृतियों को समझेंगे, सोलह ही प्रकृतियां जो है वो सोलह ही प्रकृतियों के उदाहरण को समझेंगे, सोलह ही प्रकृतियों की काल की मर्यादा को समझेंगे, सारे ही समझेंगे और सोलह पूरी हो जाएगी। उसके बाद एक चार्ट बना करके शॉर्ट में याद करने के लिए भी आपको बता दिया जाएगा। आज के दिन, आज के दिन हमने अनंतानुबंधी क्रोध, अप्रत्याख्यानी क्रोध, प्रत्याख्यानावरण क्रोध, इस प्रकार से अप्रत्य-, संज्वलन क्रोध, चारों क्रोधों को समझने का प्रयास किया। आगे हम, अ, जो मान को, माया को, लोभ को, इनके भी जो है उनके भी स्तरों को समझने का प्रयास करेंगे। अब जिसका जिस किसी का कोई प्रश्न रह गए हो उन प्रश्नों का समाधान करने का प्रयास करते हैं। आप किसी के प्रश्न हो तो प्रश्नों का, क्योंकि समय बहुत हो चुका है इसलिए प्रश्न जिसके हो प्रश्नों का समाधान करेंगे।
अमित जी।
सर जय जिनेंद्र।
त्रिलोक जी सर आप म्यूट पे हैं।
अच्छा, हाँ जय जिन साहब, हाँ फरमाए साहब।
अमित जी अपना प्रश्न पूछ लीजिए आप। नेक्स्ट मंगला जी डाकलिया।
जय जिनेंद्र सर, प्रणाम।
हाँ जय जिनेंद्र साहब।
और संज्वलन कषाय की परिभाषा क्या बताई आपने साहब?
संज्वलन कषाय यानी बहुत जो है थोड़ी सी सम में समज्वलन, सम यानी होता है ना कुछ, इंग्लिश में सम किसको कहते हैं, कुछ को, तो बस समज्वलन यानी कि कुछ थोड़ा सी ज्वलनता रह गई है, थोड़ी सी अग्नि रह गई है, यानी कषाय का थोड़ी सी रेखा मात्र रह गई है, उसको कहते हैं संज्वलन कषाय।
हाँ।
ये कषाय क्या करती है, वीतरागता प्राप्त नहीं होने देती है। भले से कितना ही राग द्वेष को छोड़ दिया जाए, लेकिन जब तक संज्वलन कषाय रहेगी, जब तक हमको वीतरागता यानी परिपूर्णता प्राप्त नहीं होगी। इस कारण से संज्वलन कषाय यानी बिल्कुल सूक्ष्म कषाय जिसको बोलते हैं, बिल्कुल पतली कषाय जिसको बोलते हैं, वो संज्वलन कषाय कहलाती है।
कल्पना जी कटारिया।
जय जिनेन्द्र सर।
जय जिनेन्द्र।
हाँ, मैं ये पूछना चाह रही थी, जैसे अभी आपने बताया कि कषाय जो अप्रत्याख्यानी है उसका एक वर्ष का रहता है टाइम जो रहता है, तो क्या कंटिन्यू एक वर्ष तक उसको इतना क्रोध आएगा कि वो आ, कोई सेटलमेंट नहीं करेगा या किसी से क्रोध आया तो उससे बात नहीं या जो भी है, मतलब क्या कंटिन्यू इतना गुस्सा रह सकता है किसी में?
हाँ हाँ। हम्म। हाँ देखिए, अप्रत्याख्यानी कषाय का जो उदय रहता है ना, तो लगातार एक वर्ष तक उसमें क्रोध या उसके वेर भाव रह सकता है, या हमेशा रहेगा ऐसा जरूरी नहीं है, लेकिन जब भी वो व्यक्ति सामने आएगा वैसा का वैसे उसको कषाय उदय में आ जाएगा। जैसे कोई भी निमित्त मिलेगा, कोई भी व्यक्ति दोस्त है, उस जिस व्यक्ति से अपना वेर बंधा है, जिससे हमारा क्रोध का आ, मतलब मिलाप हुआ है, वो व्यक्ति की बात आएगी, उस व्यक्ति की बात आ जावे या उस व्यक्ति का कोई भी चर्चा आ जावे या वो व्यक्ति सामने आ जावे, तो उस टाइम पे उसको बहुत ज्यादा गुस्सा आएगा, एक साल तक उसके रहने की संभावना रहती है। और मान लीजिए एक साल तक जब है, जब वो बार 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 उस कषाय को बढ़ा नहीं रहा है, मान लीजिए छह महीने तक वो रहा और छह महीने बाद वो व्यक्ति वापस मिल गया और वापस उसके साथ में लड़ाई झगड़े कर लिए, तो ये ज्यादा भी बढ़ सकता है। पर एक साल तक एक बार मिला, एक बार वेर की परंपरा बंधी अप्रत्याख्यानावरण क्रोध के कारण से, और बाद में अगर वो नहीं मिला तो एक साल तक टिका रह सकता है, एक साल बाद वो स्वतः ही चला जाता है। लेकिन अगर मान लीजिए बार बार उसका संपर्क होता रहा, उसकी चर्चाएं होती रही, तो ये एक साल से ज्यादा भी चल सकता है।
रमेश कुमार जी। रमेश जी आप अनम्यूट करके हाँ पूछ लीजिए।
सर गुरु जी अब अप्रत्याख्यानावरण का आपने एक साल बताया, प्रत्याख्यानावरण की समय सीमा क्या है गुरु जी?
हाँ जी। हम्म। प्रत्याख्यानावरण के चार महीने हैं और संज्वलन क्रोध की दो महीने हैं। ये वैसे आगे थोकड़े में पूरा सोलह के सोलह की बताई जाएगी, आप चिंता मत करें।
हाँ,
अनंतानुबंधी क्रोध की जीवन पर्यंत, अप्रत्याख्यानी क्रोध की साल भर की, और प्रत्याख्यानावरण क्रोध की चार महीने की, और संज्वलन क्रोध की दो महीने की स्थिति बताई जाती है।
धन्यवाद गुरु जी। अनुमोदना सर।
अनुजा अनु अनुजा जी लोढ़ा, आप अनम्यूट हैं।
हाँ, जय जिनेन्द्र साहब।
जय जिनेन्द्र साहब।
अ, ये जो अनंतानुबंधी क्रोध की आप जो अभी बता रहे थे, तो जैसे एक साल से ज्यादा भी रह गया, सपोज करिए चार, चार साल भी रह गया या पांच साल रह गया, बट उसके बाद अगर खमत खामना करके हमने अगर सुलह कर ली, तब उसमें फिर क्या रहता है ये?
वो तो चला जाता है।
अ,
देखिए सब जब तक जब तक हमने बांधा है और किसी प्रकार का कोई प्रायश्चित नहीं किया है, कोई आलोचना नहीं की है, गुरु भगवंतों के समक्ष कोई बात नहीं रखी है, जब तक की ही बात है।
हम्म, हाँ।
वरना तो जब तक अगर मान लीजिए किसी प्रकार का कोई पश्चाताप नहीं करते हैं, किसी प्रकार का कोई भी आलोचना नहीं करते हैं, तो वो जीवन पर्यंत चलने की बात है।
हम्म।
बाकी तो वो अगर पश्चाताप आदि अनंत अनुबंधी से बांधा और अप्रत्याख्यानी अनंत अनुबंधी से बांध करके अगर तत्काल में एक दो दिन बाद भी अगर आपने प्रायश्चित समायाचना आलोचना प्रतिक्रमण कर लिया तो वो जल्दी ही चला जाता है।
हम्म। अच्छा, मतलब प्रायश्चित से ये।
बिल्कुल बिल्कुल। ये सब तो कई एग्जाम्पल आपने सुने होंगे। अर्जुन माली ने अनंत अनुबंधी के उदय के वशीभूत होकर के और कितनी हत्याएं की, लेकिन उसी को छह महीने में काट करके मोक्ष चले गए।
उषा जी, आप अनम्यूट कर लीजिए।
हाँ जी, जय जिनेंद्र सर।
जय जिनेंद्र।
मेरा प्रश्न है चौदह नियम को लेके, जैसे कई किताबों में पढ़ते हैं कि चौदह नियम जैसे पानी की मर्यादा करने से समुद्र जितना पानी का पाप कम हो जाता है, तो हम जितना उपयोग नहीं करते और उसके अगर सोगन नहीं लेते तो पाप क्यों लगता है, और सोगन लेने से क्या मतलब उन जीवों को पता चल रहा है क्या, मतलब ऐसा क्यों बोलते हैं पाप कम हो जाता है?
हम्म। देखिए, व्यवहार दृष्टि रखी जाती है। एक हॉल में 500 लोग थे, एक हॉल में 500 लोग थे।
हम्म।
एक डाकू आया और हॉल को अंदर से कुंडी बंद कर दी और कहा मैं एक व्यक्ति को मारूंगा, आप 500 व्यक्तियों में से मैं एक व्यक्ति को मारूंगा। अगर वो डाकू जो है, वो डकैत जो है, वो चोर जो है, जो रिवॉल्वर लेकर के आया है, वो क्या कहता है कि एक, एक व्यक्ति को मारूंगा। बताओ कितने व्यक्ति डरेंगे 500 में से?
हाँ, एक ही डरेगा।
एक नहीं डरेंगे, 500 ही डरेंगे। उसने ये तो बताया ही नहीं ना किसको मारूंगा, है ना।
अच्छा, सबको। हाँ हाँ, सॉरी सॉरी।
तो 500 ही डरेंगे। और उसने बोल दिया कि भाई मैं 50 साल से ऊपर वालों को किसी को भी नहीं मारूंगा, और 50 साल से जो नीचे वाले हैं उन्हीं में से किसी एक को मारूंगा।
हाँ, तो
अब 50 साल से ऊपर वाले 200 जने थे, अब कितने डरेंगे?
आज थोड़ा नीचे वही डरेंगे।
300 डरेंगे ना, 300 डरेंगे उनमें से। अब उसने बोल दिया मैं 30 साल से ऊपर वालों को ही मारूंगा, 30 साल से ऊपर वालों को नहीं मारूंगा, 30 साल से नीचे वाले जो हैं उन्हीं को मारूंगा। अब 30 साल से ऊपर वाले कितने थे? 400 जने थे। अब कितने रह गए 30 साल से नीचे वाले? 100। अब कितने डरेंगे?
वही डरेंगे।
तो ही डरेंगे। अब उसने कहा कि मैं तो क्या नाम से केवल मात्र जो है वो 15 साल से 20 साल तक के जो व्यक्ति है ना, बच्चे हैं, उन्हीं में से एक की हत्या करूंगा। अब 15 साल से 20 साल वाले कितने थे वहां पे? 20 बच्चे थे। अब कितने डरेंगे?
एक ही डरेंगे।
20 डरेंगे। अब लास्ट में उसने बोला कि मैं तो इस बच्चे को मारूंगा ओनली केवल, और किसी को भी नहीं मारूंगा, इस बच्चे को मारूंगा। अब कितने डरेंगे?
एक ही, वही डरेगा और कोई।
एक ही बच्चा डरेगा। वैसे ही 14 नियम में हम मर्यादा कर लें कि हम एक बाल्टी दो बाल्टी के जो है उन्हीं जो बाल्टी का ही यूज करेंगे पानी का, तो बाकी के जो जीव हैं उन जीवों को हमने अभिमान दे दिया।
हम तो कितनी पानी रखा गया है, उनकी ही हिंसा का पाप लगेगा, बाकी के हिंसा से हम जुड़े ही नहीं, हमने छोड़ ही दिया। जैसे उस डाकू ने बोल दिया स्पष्ट कि मैं तो इस व्यक्ति को ही मारूंगा, बाकी चार सौ निन्यानवे को नहीं मारूंगा। अब चार सौ निन्यानवे से उसका संबंध ही टूट गया, चार सौ निन्यानवे वाले जो है वो चुपचाप अपने रास्ते चले जाएंगे। उसी प्रकार से जो एक व्यक्ति बच गया तो वैसे ही जितना पानी अपन रखते हैं उस पानी को जितना रखेंगे उसकी ही क्रिया हमको लगेगी, उसकी ही हिंसा का पाप लगेगा। इस कारण से चौदह नियम जो है उसको करने से बहुत ज्यादा विशेष फायदा रहता है। और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, ऐसे कम से कम पांच सात एग्जाम्पल अपन दे सकते हैं। एक एग्जाम्पल से आपको समझ में आ गया हो तो ठीक, नहीं तो मैं दूसरा एग्जाम्पल भी दे सकता हूँ।
अच्छा आ गया। पर एक और प्रश्न ये है, जैसे पानी के जीव है तो वो तो ना सुन ना उन- वो जैसे एकेंद्रिय बेन्द्रिय ये सब होते तो इन- इनमें तो ना सुनने की शक्ति होती है, तो फिर मतलब जो डर का जो आपने एग्जाम्पल दिया वो उससे।
बिल्कुल हाँ, बिल्कुल अच्छा प्रश्न है। देखिए अभी तक जब उसने आकर के बोला था कि मैं आप में से पांच सौ में से एक को मारूंगा, तो उसका संबंध कितने से जुड़ा हुआ था? पांच सौ से, पूरे से, इसलिए पांच सौ डर रहे थे, ठीक है ना सर, है ना। और वैसे ही जैसे ही उसने बोला कि मैं तो इस एक को ही मारूंगा, अब संबंध किससे रह गया? एक से रह गया, तो एक ही डरेगा, एक ही व्यक्ति उससे डरेगा, बाकी नहीं डरेंगे। वैसे ही जिसमें से अपना संबंध रहेगा ना उन्हीं की हमारे क्रिया लगेगी, बाकी का संबंध का विच्छेद हमने कर दिया उसकी कोई क्रिया हमको नहीं लगेगी, उसकी कोई भी क्रिया हमको लगने वाली नहीं है। जिसका संबंध विच्छेद, जिससे संबंध रहता है ना उसी से विच्छेद, उसी का पाप लगता है। अगर देखिए जिसका संबंध हमने त्याग दिया है उसका हमको कोई भी किसी भी प्रकार का पाप नहीं लगता है। जब तक मकान अपने अंडर में है, अपने नाम का है, जैसे आपने देखा होगा कि कोई भी हथियार है, मेरे, मैंने एक बंदूक का लाइसेंस लिया हुआ है और मेरी बंदूक को चोरी करके किसी ने हत्या कर दी, मेरा कनेक्शन उस बंदूक से जुड़ा हुआ है, तो उसके लिए पुलिस किसको पकड़ेगी? मुझे जरूर पकड़ेगी, क्योंकि मेरा संबंध किससे जुड़ा हुआ है? उस रिवॉल्वर से जुड़ा हुआ है। वो लाइसेंस किसके नाम पे? मेरे नाम पे। जब तक जिन चीजों से संबंध रहता है उन चीजों का पाप अपने को लगता है, उसकी क्रिया अपने को लगती है। लेकिन हमने बोल दिया कि बाकी इस चार बाल्टी को छोड़ करके बाकी पानी से मेरा संबंध विच्छेद मैंने कर दिया है, उससे मेरा कोई लेना देना नहीं है, तो उसका पाप भी हमको नहीं लगता है। इस प्रकार से अनेक एग्जाम्पल से समझने का प्रयास अपन कर सकते हैं। इसलिए चौदह नियम के द्वारा हम हमारे द्रव्यों की मर्यादा करके अपने समुद्र जैसे जो पाप रहता है उसको बहुत संकुचित करके कम पाप में अपना जीवन यापन कर सकते हैं।
राजेंद्र जी पारक, आप अपना क्वेश्चन पूछें।
हाँ, जय जिनेंद्र गुरु जी।
ये ये सब आपने जो क्रोध को चार चीजों में, चार भागों में जो वर्गीकृत किया है, तो जब क्रोध आता है तो उसका वर्गीकरण कैसे किया जा सकता है?
हाँ जय जैन साहब। हम्म।
क्योंकि उसका तो ड्यूरेशन पांच मिनट होगा या पांच दिन होगा या पांच साल होगा, उस टाइम कुछ क्रोध तो अपने आप में कुछ नहीं देख सकता है।
हम्म।
अगर क्रोध आया, मेरे को दो मिनट का क्रोध है और क्रोध में ऐसा आया कि मैंने उसका मर्डर कर दिया, क्रोध तो मेरा खत्म हो गया, लेकिन उसके रिपरकशंस लाइफ लॉन्ग चलते रहेंगे। तो ऐसे क्रोध, ऐसे वर्गीकरण से मैं समझ नहीं पाया कि कैसे इसका आपने जी।
हाँ देखो, पहली बात तो मैं आपको निवेदन कर दूं, ये वर्गीकरण कोई मैंने नहीं किया है, भगवान के द्वारा बताए गए उत्तराध्ययन सूत्र के तैंतीसवें अध्ययन में ये वर्गीकरण किया गया है।
जी जी।
दूसरी बात मैं आपको बता दूं, वो दो मिनट का ही जो क्रोध आया है ना, वो जीवन पर्यंत हमको दुख देने वाला बन जाता है। ये नहीं माने कि एक साल तक वो रहता है या एक जीवन पर्यंत वो क्रोध रहता है, वो तो जो क्रोध की तीव्रता होती है उस तीव्रता के अनुरूप इस क्रोध का जो डिवाइडेशन किया हुआ है। जैसे एग्जाम्पल के रूप में हमने 500 एमजी की गोली ली तो 500 एमजी के पावर का काम करेगी वो। वैसे ही हमारे आत्मा के परिणामों में बहुत कषाय जो है, क्रोध कषाय बहुत तीव्रता से आया है, वो तीव्रता के कारण से उस समय पे गुस्से के कारण से अपन क्या बोलते हैं, तुझे मिट्टी में मिला दूंगा, तुझे जीवन जिंदगी भर तुझे क्या नाम से है ना उभरने नहीं दूंगा। ऐसे जो क्रोध के परिणाम आते हैं उसमें क्या है, जीवन से जुड़ जाता है पूरा। अपन कई बार गुस्से में बोल देते हैं ना, तेरी तो जिंदगी खराब कर दूंगा मैं, तो जिंदगी खराब का मतलब पूरे जीवन पर्यंत के लिए। बाकी गुस्सा तो मिनट दो मिनट के लिए आता है, लेकिन अगर उस गुस्से का प्रायश्चित नहीं किया जावे, उसकी आलोचना नहीं की जावे, तो वो जीवन पर्यंत हमारे अंदर बना रहता है।
हम्म।
भले वो प्रकट रूप में नहीं आएगा, लेकिन जब भी वो व्यक्ति सामने आ जाएगा वो प्रकट रूप में भी आ जाएगा।
जी।
इस कारण से गुस्सा तो जो आता है वो एक दो मिनट ही आता है, लेकिन एक दो मिनट की जो तीव्रता होती है, जो उसकी पावर होती है, उसके अनुरूप कषाय को, क्रोध कषाय को चार भागों में डिवाइड किया गया है।
हम्म। जी जी जी, धन्यवाद।
जय जिनेन्द्र। और कोई प्रश्न?
मंजू जी जैन, आप अपने आप को अनम्यूट कर लीजिए।
मैं पूछूं क्वेश्चन, मैं अमित बोल रहा हूँ।
हेलो, जय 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 जिनेन्द्र साहब।
हाँ, आप पूछ लीजिए। एक मिनट, अमित जी पूछ रहे हैं, फिर मंजू जी आप पूछ लीजिएगा।
हाँ जय जिनेन्द्र।
हाँ जय जिनेन्द्र सर।
हाँ जय जिनेन्द्र।
सर एक तो मुझे निश्चय व्यवहार समकित थोड़ा समझा दीजिए आप, और ये हेत है और उपादेय का क्या होता है परिभाषा, ये समझना।
देखो, निश्चय समकित जो होती है ना, वो हमारे आत्म परिणाम, परिणामों से हम स्वयं ही जान सकते हैं। अगर मेरे धर्म के प्रति रुचि है, अगर मैं धर्म के प्रति रुचि है, देवगुरु धर्म के प्रति हमारे अंदर में आत्म परिणाम जो है वो अहोभाव रखते हैं, तो वो तो निश्चय में समकित होती है। व्यवहार में समकित क्या होती है, जो हमको दिखाई देती है। जैसे व्यवहार में देखते हैं कई व्यक्ति जो होते हैं वो सम संवेग निर्वेद अनुकंपा और आस्था के लक्षण वाले होते हैं। उन सम संवेग निर्वेद अनुकंपा और आस्था के लक्षणों के माध्यम से अपन क्या कहते हैं, भाई ये व्यक्ति सम्यक्त्वी है।
ये इसको है ना बहुत ज्यादा धर्म से लगाव है, इस व्यक्ति को गुरु भगवंतों से बहुत ज्यादा लगाव है, इसको धर्म का करना अच्छा लगता है, उसको देख करके जो हम अंदाजा लगाते हैं वो कहलाती है व्यवहार संकेत। और निश्चय में तो जो हमारे आत्म परिणाम जो रहते हैं, अगर वो सम्यक परिणाम है, हमारी सोच पॉजिटिव है, हमारी आत्मा जो जागृत है, तो वो जो परिणाम जो होते हैं वो कहलाती है निश्चय संकेत। दूसरी आपने दूसरा प्रश्न पूछा था, आ,
सर हे ध्येय और उपाधेय।
देखो हे होता है, ध्येय नहीं होता है, हे गे होता है। हे यानी छोड़ने योग्य, गे यानी जानने योग्य, और उपादेय यानी होता है आचरण में लेने योग्य।
अच्छा।
जैसे एग्जाम्पल के रूप में हे यानी जब पाप जो है वो है है पाप का पाप जो है वो है यानी छोड़ने योग्य है।
हम्म।
गे जीव अजीव जो है वो जानने योग्य हैं।
हम्म।
गे का मतलब होता है जानने योग्य, जीव को जाने अजीव को जाने।
हम्म।
भगवान ने कहा भी है जो जीवे जी, जीवे न जाने ही, जो अजीवे ही न जाने ही, तो जो जीव को अजीव को नहीं जानता वो आगे क्या करके हिंसा का त्याग कैसे करेगा। तो जीव अजीव जो होते हैं वो जानने योग्य होते हैं। और उपादेय पुण्य संवर निर्जरा ये जो तत्व होते हैं ना, ये उपादेय होते हैं, इनको आचरण में करने योग्य होते हैं। जैसे पोषक संवर आदि जो है इनको हमारे जीवन में उतारने योग्य होते हैं, ये होते हैं हे गे उपादेय।
मंजू जी जैन।
हाँ, जय जिनेन्द्र साहब। ये तीसरा प्रत्याख्यान वाले इसका इसकी म- परिभाषा वापिस से बता दीजिए।
जय जिनेन्द्र। प्रत्याख्यान वर्ण यानी पूर्ण प्रत्याख्यान को नहीं आने दे। पूर्ण प्रत्याख्यान होते हैं दीक्षा, सर्वविरति।
हाँ। हाँ।
जो कषाय हमारे को पूर्ण प्रत्याख्यान नहीं आने देता है वो कहलाता है प्रत्याख्यानावरण कषाय।
अच्छा, और ये बालू रेत का इसी में आएगा?
हाँ, बालू रेत का एग्जाम्पल इसी में आएगा।
अच्छा, और सर एक सर और ये जो सुबह नौकार से दिलाते हैं अपन किसी को, तो सु- रात को पानी पी सकते हैं क्या सुबह पहले बारह बजे से पहले बाद तक?
इसका समाधान मैंने कर दिया था पहले भी क्लास में। उत्कृष्ट नवकारसी भी होती है, मध्यम नवकारसी भी होती है और जघन्य नवकारसी भी होती है। अगर रात को पानी पी करके आप सोए हैं उस समय पर नवकारसी पचक लेते हैं तो वो मध्यम नवकारसी के अंतर्गत आती है।
हाँ। ओके ओके कर दिया।
धन्यवाद, thank you sir. जय जिनेन्द्र।
ज्योति जी डांगी। ज्योति जी डांगी। हनुमान जी प्रसाद। हनुमान जी प्रसाद।
जिनेंद्र सर।
जय जिनेंद्र।
जय जिनेंद्र त्रिलोक जी।
हाँ जय जिनेंद्र साहब। जय जिनेंद्र साहब फरमाए।
प्रतिभा जी शाह।
जय जय जिनेंद्र भैया।
प्रतिभा जी शाह।
भैया जैसे बताया तो डाकू अगर बोलते हैं कि मैं एक व्यक्ति को पाँच सौ जन हैं इनकी, तो पाँच सौ के पाँच सौ को भय रहेगा कि वो मेरे को भी चूज कर सकता।
हाँ जय जिनेंद्र साहब।
तो वैसे ही मैं आई थी चौदह नियम जो अपन लेते हैं तो अपन ने मर्यादा फिक्स करी कि आज को नहाने के अंदर दो डोल दो बाल्टी ही काम में लेनी है, तो दो बाल्टी कोई सी भी हो सकती ना, तो सभी को भेज तो रहेगा ही सही कि मेरे को ले सकते काम में।
देखिए, जिन बाल्टी को आपने लिया है ना, आप भी जानते हैं कर्म जो होते हैं ना, संबंध हमारा किससे होता है? जो हमारे नजदीक वाले होते हैं उन्हीं से संबंध होता है। जो हमारे जो नेश्राय के पानी है उसमें से हम दो बाल्टी ले रहे हैं तो बाकी सारे पानी का त्याग हो जाता है इससे। ये केवल व्यवहार से समझने की बात होती है। हमारे नेश्राय में जो पानी है उसमें से दो बाल्टी लेना है यूज, तो दो बाल्टी की क्रिया रहेगी, बाकी से हमारा कनेक्शन कट हो जाता है। इस प्रकार से व्यवहार की अपेक्षा समझने के लिए होता है। और अंतर आत्मा से अपन जो त्याग कर देते हैं ना, जो दूसरों से संबंध विच्छेद कर देते हैं जिन पदार्थों से, उनकी क्रिया फिर हमको नहीं लगती है।
नहीं, इसका मतलब कि अपने घर में जो पानी है बस अपने मतलब उसी की अपन ने छूट रखी है, ऐसे ही निष्कर्ष निकलता।
घर में जो पानी है ना, उससे हमारा अटैचमेंट है। अटैचमेंट तो पूरे संसार से जब तक अपन ने नहीं छोड़ा है, जब तक त्याग नहीं किया। अपन ने क्या किया, घर में जो भी पानी है उसमें से भी अपन ने दो बाल्टी तीन बाल्टी को रख लिया है, उसके कारण से बाकी के पानी से कनेक्शन कट हो गया।
सॉरी कुछ नहीं।
तो बाकी के पानी से कनेक्शन कट होने के बाद में उससे हमारा किसी प्रकार की क्रिया का संबंध नहीं रहता है, तो उसका जो पाप हमको नहीं लगता है।
इनके अपन अपने आए
हाँ
गए और वहां जाके अपन जिनके यहाँ ठहरे अपन आए, तो अपन ने दो, दो बाल्टी का रखा था, तो दो बाल्टी अपने घर के पानी की नहीं लेके अपन ने राजस्थान आज में जैसे गुजरात में राज
हाँ, नहीं नहीं नहीं, ये अगर चौदह नियम आपने लिया है ना, तो आपको पूरा क्लियर करना पड़ेगा। मेरे घर के पानी से मैं दो बाल्टी ज्यादा यूज नहीं करूंगी। ऐसा नहीं कि दो बाल्टी आप कहीं पे भी जाके यूज करें, ऐसा नहीं रहता है। चौदह नियम में ध्यान रख लीजिए, जो दो बाल्टी यूज करना है वो अपने घर का पानी है, उसी अपेक्षा से रखा जाता है। वरना सब जगह अगर जाकर के आप कहीं भी जाकर के पानी का यूज करेंगे तो आपके चौदह नियम में दोष लगेगा।
एक, एक पानी की
आपकी आवाज कट हो रही है, बराबर आवाज नहीं आ रही है आपकी, कट हो रही है आपकी आवाज।
अब आ रही है आवाज?
श्री चंद जी।
हाँ, अब आ रही है।
एक और प्रश्न मैं पूछना चाहती थी, दोवन पानी से रिलेटेड है। दोवन पानी की जो मर्यादा बताते हैं कि लगभग पंद्रह घंटे चलता है, तो वो अपन ने सुबह जैसे छह बजे बनाया तो रात को नौ बजे तक चलेगा, तो छह बजे बनाया और लेकिन अपन ने उसको आधा ही छाना और आधा उसी के अंदर पड़ा रहा, राख भी उसी में पड़ी रही। और जैसे मैं रात को नौ बजे बाद भी पानी पीना चाहती हूँ तो रात को, शाम को मैंने उसको छान लिया तो वो चलता है। मतलब पंद्रह, मेरा प्रश्न ये है, पंद्रह घंटे का जो पीरियड है वो छानने से गिनते हैं या बनाने से गिनते हैं?
देखिए, इस दोहन पानी के लिए विषय में, मर्यादा के विषय में वैसे भी संडे को क्लास रखी गई है। वो विशेष रूप से आपको जो साइंटिस्ट हैं, वैज्ञानिक है, जीवराज जी जैन विशेष समझाएंगे सही, आपके प्रश्नों का समाधान भी करेंगे। और दूसरा ये क्या है, धारणा का संबंध, धारणा का प्रश्न है। दोहन पानी कितने समय तक रहता है, उसमें क्या छानने के बाद से मानना समय या बनाते हैं जब से मानना, ये अलग-अलग परंपराओं में अलग-अलग धारणा है। तो उस धारणा के अनुसार अपना अपना चिंतन करना रहता है। इस कारण से विशेष रूप से तो यही बताते हैं कि पंद्रह घंटे तक अगर उसमें राख रखी हुई है, तो अगर राख रही हुई है तो पंद्रह घंटे तक उसको अचित मानने की परंपरा वर्तमान में रत्न संघ की मानी जाती है।
नहीं, पंद्रह घंटे
अलग अलग संप्रदाय में अलग अलग संप्रदाय में अलग अलग मान्यता हो सकती है, मेरी जानकारी में ज़्यादा नहीं है।
नहीं, मेरा प्रश्न मतलब मेरा जो पंद्रह घंटे जो सुबह छह बजे बनाया तो रात को नौ बजे तक तो चल ही रहे, लेकिन शाम को मैं पांच बजे छान रही हूँ उसको बचे हुए पानी को, तो रात को बारह बजे तक पी सकती हूँ फिर उसको?
मेरे हिसाब से तो देखिए, छान करके जो पानी बन रखा गया है ना, उसकी पंद्रह घंटे की मर्यादा भी नहीं मानी जाती है। जिसके अंदर राख रही हुई है ना, उसी की पंद्रह घंटे की मर्यादा मानी जाती है।
छान के तो फिर मतलब जैसे सुबह बनाए छह बजे और एक घंटे बाद मैंने छान लिया, सात बजे छाना, तो वो कितने बजे तक अचेत गिना जाएगा?
उसकी मर्यादा तो जो जो दोहन पानी बना करके छान लिया गया है, उसकी मर्यादा गर्म पानी के समान मानी जानी जा, मानी जानी चाहिए, लेकिन जिसके अंदर राख रही हुई है उसी की पंद्रह घंटे मानी जाती है, पांच पैर मानी जाती है।
छानने के बाद का पीरियड पंद्रह घंटे।
देखिए, आपको निवेदन कर दूं, ये परंपरा संबंधित प्रश्न है, आप गुरु भगवंतों से इसका विशेष समाधान प्राप्त करने का प्रयास करें।
ठीक है, धन्यवाद।
आनंद जी जैन, आनंद जी,
हाँ, जय जिनेन्द्र तिलोक भैया। हाँ, जय जिनेन्द्र सर।
हाँ, जय जिनेन्द्र साहब, जय जिनेन्द्र।
आ, जैसे तिलोक भैया ये बोलते हैं कि हम पानी को अभयदान दें, मतलब जैसे एक बाल्टी पानी नहाने के लिए उसमें से दो मग्गे छोड़ दें कि इनको हमने अभयदान दिया, पर एटलीस्ट वो बाद में तो काम में लेना ही पड़ेगा ना पानी, हम कितनी देर अभयदान दे सकते हैं उनको?
ऐसे अभेदान नहीं होता है, जो आपने चौदह नियम में मर्यादा रखी हुई है ना, उसके अनुरूप ये अभेदान होता है। जो आपने यूज किया नहीं किया उस अपेक्षा से नहीं होता है। जो यूज किया बाद में अगर आप यूज करते हो, आप दिन भर का ही तो लेते हो पचखान तो चौदह नियम में, तो दिन भर में जितना भी पानी यूज करना होता है उसके अनुसार ही होता है।
अच्छा।
जिन पानी को यूज, भले आपने दस लीटर, बीस लीटर, पचास लीटर रख लिया, परंतु पचास लीटर रखने के साथ ही बाकी का जो पानी का जो है उसका तो त्याग आपके हो ही गया ना। इस अपेक्षा से चौदह नियम का जो पालन किया जाता है उसमें जितना पानी रखा गया उसकी तो क्रिया आपको लगेगी ही लगेगी।
अच्छा। अच्छा, एक ये पूछना था कि जैसे अ, हर इंसान जब जैसे अभी आपका सुना तो विचार बहुत अच्छे हो जाते हैं, पॉजिटिव सोच आती है, पर फिर भी कभी-कभी नेगेटिव सोच आ जाती है, किसी के प्रति बुरे विचार आ जाते हैं, तो फिर उसके लिए हैंड टू हैंड क्या करना चाहिए कि हमारा कर्म प्रगाढ़ नहीं बने, ऐसा गहरा नहीं बने उसका कर्म बंध, तो उसके लिए हाथ हाथ क्या करें फिर हम?
आ, आलोचना, आलोचना, प्रतिक्रमण, मिच्छामि दुक्कड़म और आदि अनेक साधन है, उनके द्वारा अपने द्वारा जो भी अशुभ विचार आए उन अशुभ विचारों को टालने का प्रयास करें।
अनुजा जी लोढ़ा, अनुजा जी लोढ़ा,
हाँ जय जिनेन्द्र।
जय जिनेन्द्र साहब, जय जिनेन्द्र साहब।
हाँ साहब, जय जिनेन्द्र साहब। एक तो ये अ, पूछना था कि जैसे स्नान के लिए जो आपने बताया कि घर के पानी की मर्यादा होनी है, तो फिर हम कहीं जैसे जाते हैं तो वहाँ हाथ धोना, मतलब कभी हाथ धोने के लिए, मुंह धोने के लिए पानी का उपयोग तो करना पड़ सकता है, तो उसके लिए फिर कैसे मर्यादा रखी जाती है?
हम्म। उसकी क्रिया लगेगी अपने को, अपन ने जो पानी रखा है ना चौदह नियम में, उस पानी की क्रिया अपने को लग रही है, अपन ने इसी प्रकार से रखा है भाई स्नान के लिए मैं आज दो बाल्टी यूज करूंगी, तो आपने घर के लिए होगा, और कहीं पर भी जाएंगे तो उसकी क्रिया लगेगी अपने को, उसका अपन ने त्याग किया भी नहीं था, इसलिए तो उसकी क्रिया लगेगी।
हाँ सर। हाँ सर।
ऐसे तो सारे अपन ने जो पानी रख लिया, जो भी अपन ने मर्यादा कर ली, उसके अलावा तो बाकी क्रिया तो लगेगी सही ना।
हाँ।
बाकी जो भी क्रिया लगेगी वो लगेगी सही क्रिया। हमने रख लिया कि हम बाहर जाकर के पानी का यूज़ नहीं करेंगे, केवल हमारे घर के पानी का यूज़ करेंगे, तो फिर उसका त्याग हमारे होगा।
हाँ।
ऐसा त्याग तो अपन करते नहीं है, इसलिए उसका तो क्रिया लगेगी लगेगी।
हाँ। तो वो तो क्रिया हमेशा ही लगती रहेगी मतलब।
नहीं लगेगी, अगर त्याग कर दिया तो नहीं लगेगी। आपने दे दिया कि मैं कहीं भी और जगह भी जाऊँगी तो भी मैं पानी का यूज़ हाथ मुँह धोने के लिए यूज़ नहीं करूँगी, तो उसकी क्रिया से भी आप बच जाएँगे।
अच्छा।
जैसी धारणा रखी जाती है ना, उसके अनुरूप लाभ मिलता है पचखान का।
हाँ सर। और एक ये वनस्पति की जैसे मर्यादा रखनी हो तो उसमें फिर क्या नाम भी खोल के रखें कि जैसे आज मैं ये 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 सब्जी खाऊँगी, या केवल जैसे क्वांटिटी रख लें कि भाई बीस वनस्पति या दस वनस्पति।
नाम खोल के रखना पड़ता है, जैसे क्या नहीं उसमें है ना जो ये नाम भी खोल के रखते हैं, भाई आज मैं ये पाँच वनस्पति है, इन पाँच वनस्पति के अलावा, इन नाम वाली वनस्पति के अलावा और वनस्पति का यूज़ नहीं करूँगी, इस प्रकार से रखा जाता है।
हाँ। अच्छा। और एक और साहब ये है ना, आपने जो कल बताया था पाँच लक्षण सम्यक्ति के, तो उसमें से जैसे पाँचों नहीं मगर किसी में अगर एक लक्षण है, अनुकंपा का भी है अगर सपोज, और बाकी नहीं है, तो फिर उनको वो किस श्रेणी में माना जाए?
हम्म, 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 हाँ, वो भी सम्यक दृष्टि की श्रेणी में माने जाते हैं। पाँचों लक्षण हो तो सर्वश्रेष्ठ सम्यक दृष्टि है। अगर पाँचों में से एक, दो, तीन, चार, पाँच में से एक भी मिलता है, किसी में दो भी मिलता है, तो वो सामान्य सम्यक दृष्टि की कैटेगरी में माने जाते हैं।
अच्छा। और सब एक ये चल व अगाध दोष जो आपने कल बताए थे, इनका डिफरेंस अंतर बता दीजिए प्लीज, क्या अंतर है इनमें?
चल ये बोलते हैं जब हमारी समकित चलायमान रहती है उसको कहते हैं चल दोष। समकित में जो चलायमान का दोष रहता है उसको कहते हैं चल दोष। अब इस चल दोष में बताते हैं भी शांतिनाथ जी साता करते हैं, ऐसी मान्यताएँ जो होती है ना वो चल दोष के अंतर्गत होती है।
हाँ। हाँ।
मल दोष यानी हमारे समकित में कुछ ना कुछ मेल रहा हुआ होता है, जैसे बाईस कैरेट सोना है उसको मल दोष बोलते हैं। तो उस मल दोष के अंतर्गत बोलते हैं शिष्य है, जैसे गुरु का शिष्यों के प्रति जो राग होता है, संप्रदाय के प्रति जो राग होता है, ये मल दोष के अंतर्गत आते हैं।
हाँ।
अगार दोष में जो हमारी स्थिर नहीं रहती श्रद्धा, उसको अगार दोष कहते हैं। इसमें भी अनेक प्रकार के जो दोष रहते हैं, अभी कोई भी कष्ट आ जाए तो बालाजी भेरू जी आदि मानने लग जाते हैं, वो अगार दोष के अंतर्गत आते हैं।
तो ये स्थिर, उसमें चल में भी वही है कि अस्थिर रहना और अगाध।
एग्ज़ाम्पल अनेक हो सकते हैं, ध्यान रखना।
हाँ।
मैंने चल में आपको बता दिया, शांतिनाथ जी साता करें, ऐसी मान्यताएँ होती है, एक एग्ज़ाम्पल मैंने बता दिया, अनेक एग्ज़ाम्पल ऐसे हो सकते हैं।
हाँ।
मल दोष में आपको एग्ज़ाम्पल बता दिया, संप्रदाय का राग, शिष्य का राग जो होता है। अगार दोष में बता दिया आपको, बालाजी भेरू जी मानने मान लेते हैं कष्ट आने पर। ये एक एक एग्ज़ाम्पल बताएँ, ऐसे अनेक एग्ज़ाम्पल हो सकते हैं।
हाँ सर। अच्छा सर, ठीक है सर, धन्यवाद सर, बहुत बहुत।
सर आपके समय के अनुकूलता देख के बताइए, चार प्रश्न और हैं।
जय जिनेन्द्र। हाँ ठीक है, ले लीजिए अभी आज ही।
रूपतला रूप रूपलता जी, रूपलता जी, रूपलता जी, ज्योति जी डांगी,
हेलो।
हाँ सर।
रूपलता जी बोल रहे हैं। जैसे हमने रात को नौकार से पचक के सो गए, देर से भी या पहले भी, या तीनों का सुगन करते हैं जब नौकारसी कर सकते हैं, या रात को पचक ली हमने तो क्या सुबह भी पचकना होता है?
देखिए, वैसे तो मैं जवाब आपको दे रहा हूं, लेकिन जो प्रश्न कर्म सिद्धांत से और Karm Prakrati संबंधित हो ना, वही प्रश्न यहाँ पे पूछें, वरना आप पर्सनल नंबर पे मेरे कॉल करें।
हम्म।
इस समय सबका अपन को समय बर्बाद नहीं करना है, इस बात का विशेष ध्यान रखें।
अच्छा। ठीक हाँ।
मैं आपको बता देता हूं, आपको अगर रात्रि को आपने नवकारसी पचक ली है तो आपको सुबह नवकारसी पचकने की आवश्यकता नहीं है।
हाँ।
अगर रात्रि को नहीं पचकी है तो सुबह पचकने की आवश्यकता रहती है।
रहती है। और जैसे पानी अपने वे कहते अपने घर का टंकियां है, वो सारी टंकियां का रखेंगे तो उसका ही लगेगा ना, तो बार बार हाथ धो तो घर में हाथ धो काम करो तो पानी काम में तो आएगा ना, दो बाल्टी नहाने की तो है।
हाँ बिल्कुल, आपने जिस अपेक्षा से रखा है ना, नहाने के लिए रखा है तो नहाने का ही बाकी के अलावा त्याग है। हाथ मुंह धोने का, खाने रसोई में जो काम आता है उसकी बात अगर आपने त्याग नहीं किया है तो उसकी क्रिया लगेगी, उसको कोई दिक्कत ही नहीं है।
हाँ, तो हमने पहले ही रख लिया ना भाई, हमारी पूरी टंकी का है, बार बार इसी से लेते हैं, इसी से धोते हैं, तो, तो टंकी का पानी
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ, आप जैसी धारणा करेंगे उसी प्रकार से त्याग होता है।
इसी प्रकार से जाएंगे।
मैं कह दूंगा ऐसे होता है, ऐसा नहीं होता।
हाँ,
मैंने धारणा कर ली कि मेरे घर में जितना पानी है उसमें से पांच बाल्टी तो नहाने में यूज करूंगा, एक मटकी पानी पीने का यूज करूंगा और बाकी हाथ धोने आदि में टंकी का लगभग दस लीटर पानी यूज करूंगा।
नहीं ऐसे नहीं। हाँ।
भाई इस प्रकार से मर्यादा कर ली जाती है। ये सब अपने अपने अनुसार मर्यादा की जाती है। इसमें बार बार मैं आपको कह दूं कि साहब ऐसा नहीं लगता, ऐसा नहीं होता।
हाँ। नहीं, नहीं, वो नहीं पूछा।
स्वयं को जिस प्रकार मर्यादा रखा जाएगा, स्वयं जैसी मर्यादा करेगा उसका लाभ उसको उसके अनुरूप मिलेगा।
क्यों हम तो ये भाई खुला नहीं करते हैं ना, तो ऊपर
नहीं खुला नहीं करते, आपकी धारणा तो रहती है ना कि आपने नहाने के लिए रखी है तो नहाने के लिए जो बाकी तो आपके खुला है तो बाकी का आप, बाकी की क्रिया लगेगी आपको बस।
हाँ। हाँ। नहीं तो हमने यही रख लिया ना कि हमारी टंकी का जो काम में आएगा सारा बात टंकी है हमारी।
तो बस तो ठीक है ना, फिर वही तो बात है ना, टंकी की सारी क्रिया लगेगी, उसके अलावा नहीं लगेगी।
हाँ। वो सारी, हाँ, वो सारी
बात हो गई ना, आपने जो रखा है ना उसी की क्रिया लगेगी, बस ये ध्यान में।
उसी की क्रिया लगेगी, दूसरे की नहीं लगेगी।
बस आपने आपकी टंकियां रख ली ना, तो उन टंकियों से आने वाले पानी की ही क्रिया आपको लगेगी और पानी की क्रिया नहीं लगेगी बस।
नहीं, धन्यवाद। हाँ। हाँ। नहीं लगेगी।
हाँ सर,
बाहर भी जाते तो कभी खुला रख देते, भाई दो घर है पांच घर है तो जाएंगे तो काम में लेते हैं।
हाँ ठीक है, वो भी रख सकते हैं, ठीक है।
हाँ ठीक है सर, धन्यवाद।
ज्योति जी डांगी, ज्योति जी डांगी, सरोज जी बाफना,
जय जिनेंद्र सर।
जय जिनेंद्र साहब।
हाँ, जैसे अपने को क्रोध आया और महसूस हो गया कि ये क्रोध मुझे आया है और उस टाइम हमने मिच्छामि दुक्कड़म दे दिया, फिर उसके बाद भी वो कर्म हमारे चालू हो जाते हैं या बंद होते हैं ऐसे क्रोध का?
हाँ हाँ नहीं, अगर आपको क्रोध आया और क्रोध का आपने सच्चे मन से स्वीकार कर लिया कि मेरे से गलती हुई है, सबसे पहले तो होता है स्वीकार करना।
अच्छा।
हम गलती को स्वीकार करें कि मैंने वाकई क्रोध किया, वो मेरी गलती थी, उस गलती को स्वीकार करके फिर उसकी आलोचना करनी पड़ती है, ठीक है सर।
अच्छा। हाँ।
और आलोचना करने के बाद में अगर मान लीजिए अनंतानुबंधी की कैटेगरी का आपने अगर दोष लगाया है तो उसका फिर प्रायश्चित भी लेना पड़ता है।
हाँ। हाँ जी।
और सामान्य सा क्रोध किया है आपने तो आलोचना से, प्रतिक्रमण से उसकी शुद्धि हो जाती है, फिर कोई कर्मों का मैटर चालू नहीं रहता है।
अच्छा, thank you sir.
Hanuman Prasad ji, Hanuman Prasad ji.
जय जिनेंद्र त्रिलोक जी।
हाँ जय जैन साहब।
हाँ, मेरा आपसे ये प्रश्न था, आपका ये बहुत बढ़िया प्रोग्राम है। मेरा आपसे ये प्रश्न था, जैसे चार, चारों कसाई है ना, मान माया क्रोध लोभ, इनको कैसे जीता जा सकता है? इसका एक उपाय।
देखियो, हाँ मैं नहीं बता सकता, भगवान ने उत्तराध्ययन सूत्र में दसवें कालिक सूत्र में बताया क्रोध को प्रीति से जीता जा सकता है।
हाँ जी।
लिख लीजिए आप, क्रोध को प्रेम से, क्रोध को प्रेम से, मान को विनय से, माया को मित्रता से, और लोभ को जो, क्रोध को किससे, प्रेम से जीता जा सकता है।
क्रोध को प्रेम से, तो प्रेम, अच्छा अच्छा, प्रेम से, हाँ हाँ,
हाँ, और मान को विनय से, और माया को मित्रता से, और लोभ को संतोष से जीता जा सकता है।
विनय से, माया को मित्रता से, संतोष। तो वह जैसे क्रोध को प्रेम से है तो वो प्रेम आ नहीं पाता है कई बार, तो उसके लिए
जब हमारे प्रेम में कमी होती है ना तभी क्रोध आता है। तो प्रेम रखें, क्योंकि भगवान तो कहते हैं सत्वे सुमैत्रीम, प्रत्येक प्राणी मात्र से प्रेम रखना चाहिए। अब भगवान कहते हैं, हाँ
तो सम्यक दृष्टि जीव बनने के हैं, तो जैसे सम्यक दृष्टि जीव बनने के लिए इसके मतलब ऐसा कोई जैसे एक शक्ति, शक्ति प्रदान मिल जाए।
वही कह रहा हूं ना आपको, जब हाँ जब अपने को किसी पर प्रेम नजर नहीं आता, दूसरा पराया नजर आता है ना, तब ये सोचें कि हम जो है, जो अगर पराया नजर उस समय सोचे कि सारा संसार में सारे प्राणी मेरे अपने हैं, ऐसा चिंतन रखें, सारे संसार के सारे प्राणी मेरे अपने हैं, ऐसा चिंतन लेकर के आएंगे तो सबसे प्रीति हो जाएगी, प्रीति हो जाएगी तो उनसे कभी भी द्वेष नहीं रहेगा और क्रोध को अपन जीत लेंगे।
जी। अच्छा अच्छा,
कभी भी क्रोध किस पे किया जाता है? जब हम उसको पराया मानते हैं, जब क्रोध किया जाता है। और जो ये
नहीं पराया तो नहीं मान रहे हैं, पराया तो नहीं मान रहे हैं,
पराया मानते हैं जब भी होता है क्रोध। अगर मान लीजिए बच्चों पे जो क्रोध किया जाता है ना उनके हिसाब से, हाँ हाँ, बच्चों पे जो क्रोध किया जाता है उसको क्रोध नहीं माना जाता, वो तो अनुशासन माना जाता है।
नहीं, पराया तो बच्चों से, बच्चे, बच्चे पराया नहीं होते हैं ना, बच्चे तो भगवान के रूप होते हैं बच्चे। हाँ, अच्छा अच्छा
बच्चों के हित के लिए जो क्रोध किया जाता है उनको कहा जाता है बेटा ऐसा नहीं करेगा, बेटा ऐसा नहीं करेगा, वो क्रोध नहीं होता है, वो अनुशासन होता है, वो तो उनके हित के लिए किया जाता है, इसलिए।
अच्छा। अब एक जैसे कल आपने बताया कि वह उसका जैसे महावीर भगवान के जो सिद्धांत है उनको अपने तरीके से आप चेंज मत करो, तो उसमें जैसे डर रहता है कि अगर अपन बालाजी के नहीं गए हैं या फिर मतलब जो भी एक मान्यता है, तो ऐसा क्यों मन में डर क्यों बैठा, मतलब मन में डर क्यों रहता है?
हम्म हम्म।
वो तो फिर हाँ, सभी कोई
डर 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 जब तक ही है जब तक हमारा समकित मजबूत नहीं होता है, जब तक हम दृढ़ विश्वास अरिहंत सिद्ध को भगवान मान करके उन पर दृढ़ विश्वास नहीं करते हैं, हमारा समकित जब तक दृढ़ नहीं होता है, जब तक जो बताए थे आपको चलमल अगार दोष, तो चलमल अगार दोष जब तक है हमारे पास में, जब तक क्या नाम से हमको बालाजी भेरूजी आदि सब पर विश्वास करना ही रहता है, जब तक ये दोष लगे हुए हैं हमारे साथ में।
हाँ। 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 अच्छा, तो इसमें कोई एतराज तो नहीं है ना?
एक प्रश्न इसमें आया चैट बॉक्स में, माया को किससे जीता जाता है? माया को मित्रता से और सरलता से जीता जाता है।
अच्छा,
माया को मित्रता से और सरलता से जीता जाता है।
अच्छा अच्छा, धन्यवाद साहब, बहुत बहुत बढ़िया।
ज्योति जी डांगी, ज्योति जी डांगी। ठीक है सर, और क्वेश्चंस नहीं है, बहुत सारे प्रश्नों का समाधान हो गया। Thank you very very much, बहुत बहुत धन्यवाद सबको।
जय जिनेन्द्र,
सादर जय जिनेन्द्र।
जय जिनेन्द्र साहब।